सभी को नमस्कार। इस लेक्चर में class nine to twelve, class nine to twelfth NCERT, NCERT new subject geography का कंप्लीट हर एक बुक में जो भी pt के पॉइंट ऑफ व्यू से आ, पूछने का चांस है या जो bpsc पूछ चुका है उसको मैं कंप्लीट रिवीजन कराने जा रहा हूँ। रिवीजन के साथ ही साथ इसमें जो कॉन्सेप्ट है या जहाँ कुछ फैक्ट है वो सारा चीज़ बताने जा रहा हूँ। और ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा। आपने ज्योग्राफी में अभी तक जो भी pt के लिए पढ़ा है वो तो पढ़ा ही है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा जो थोड़ा सा क्या बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। और अगर bpsc Question पूछेगा ज्योग्राफी से तो मेरे ख्याल से अगर 10 क्वेश्चन पूछता है तो उसमें से डायरेक्टली यहाँ से आप 7-8 की संख्या में सॉल्व कर पाएंगे। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, अभी bpsc 68 का आज से 5 महीने पहले एग्जाम लिया था, वहाँ जो भी ज्योग्राफी क्वेश्चन पूछा था डायरेक्टली क्लास एलेवेंथ के NCERT से था, ठीक ना। तो मैं पहले भी बता चुका हूँ। अभी जो शिक्षक भर्ती का एग्जाम हुआ, मैं अभी 3-4 सिर्फ क्वेश्चन ले रहा हूँ, क्लास इलेवन ट्वेल्थ का, क्लास नाइन टेंथ का जो एग्जाम bpsc लिया है, वहाँ देखिएगा क्वेश्चन देखिएगा और उसका सोर्स देखिएगा, जान के हैरान हो जाएगा। To the point new class का NCERT class ninth tenth eleven twelfth, हाँ कहीं कहीं क्लास सिक्स सेवन एट का भी है तो मैं उसको भी इसमें शामिल कर लिया। बहुत ही कम है क्लास सिक्स सेवन एट में ना, बहुत ही कम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, लेकिन हाँ मैं उसको भी इसमें शामिल किया हूँ। आइए सबसे पहला क्वेश्चन एलेवेंथ और ट्वेल्थ के, अ, एग्जाम में पूछा था ये जनरल स्टडीज में कि हैदराबाद में दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी की समान तिथि क्या है। एक चीज और जिनका इंग्लिश मीडियम है उनके थोड़ा सा सॉरी, क्योंकि टाइम की कमी की वजह से मैं उनका इंग्लिश का ना ये स्क्रीनशॉट नहीं खींच पाया, लेकिन हाँ मैं चीज़ें इंग्लिश टर्म में यूज करूँगा तो आप एक बार वीडियो देख लीजिए। अगर टाइम मिलेगा तो मैं इसी तरह का पूरा पीडीएफ में इंग्लिश का भी आ, मतलब जितना भी पेज होगा उसको मैं करके अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। बाकी ये जो जिसमें मैं पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ भी मैं अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, आप वहाँ पर नीचे लिंक दिया है डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्वेश्चन करते हैं, हैदराबाद में आ, साउथ वेस्ट मानसून रिटर्न का एक समान तिथि क्या है? जनरल तिथि, एग्जैक्ट नहीं पूछ रहा है, ठीक ना। अब आप ये मत बोलिए कि अब तो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, अब तो डेट भी आगे पीछे, और वो नहीं, ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा है, क्या इसका समान एक जनरल जो एवरेज डेट पूछा है। ऑप्शन क्या है, 1 अक्टूबर, 15 अक्टूबर और 11 नवंबर। अब आइए इस क्वेश्चन को कहाँ फैलाया गया। जब आप क्लास नाइन्थ का NCERT निकालिएगा, उसमें क्लाइमेट जिसमें चैप्टर का नाम है, वहाँ देखिए आपका ये मानसून का अंत, वही मानसून का रिटर्न है, ये साउथ वेस्ट मानसून का है। तो यहाँ आप देख लीजिए कैसे मानसून रिटर्न हो रहा है, वो डेट आपको यहाँ दिख रहा होगा। ये देखिए आपका हैदराबाद है, हैदराबाद से देखिए लाइन गुजर रहा है कहाँ पे, ये आपका पंद्रह अक्टूबर दिख रहा है। ये देखिए एग्जामिनर का ध्यान कहाँ जा रहा है, आपको भी जो है ऐसे ध्यान अब माइक्रोस्कोपिक लेवल पे आपको चीज़ें करनी पड़ेगी। यही देखिए एग्जाम में पूछ लिया है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो NCERT में इस तरह का जो लाइनिंग दिया है, बहुत लोग इसको छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं, लेकिन नहीं, अब से नहीं करना है। अब BPSC यूपीएससी की तरह हो गया, बहुत ही डेप्थ डेप्थ में पूछ रहा है इसी बुक पे, लेकिन थोड़ा सा डेप्थ जहाँ पे लोगों का ध्यान नहीं जा रहा है। ओके, तो ये Question एक तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह अक्टूबर, बी आंसर। नेक्स्ट चलते हैं, एक Question और देखिए, भारत के निम्नलिखित जो नेशनल थर्मल पावर प्रोजेक्ट का पूरब से पश्चिम, मतलब कि ईस्ट टू वेस्ट आपको अरेंज कर। हालांकि ये Question थोड़ा सा ईजी है, अगर थोड़ा सा अगर आपके पास मैप का हल्का फुल्का भी नॉलेज आप इसको आराम से बन सक बना सकते हैं। यहाँ बहुत ही आसान था। देखिए, लेकिन ये जो दिया हुआ है यहाँ पे कोटा है, नामरूप है, ओबरा है और परीक्षा है, ठीक ना। तो इसमें आप लोग ये कोटा, नामरूप और ये दो नाम तो सुने होंगे, लेकिन हाँ ओबरा और परीक्षा बहुत लोगों ने नाम नहीं सुना होगा। ये दोनों उत्तर प्रदेश में, ओबरा कहाँ है, सोनभद्र में, उत्तर प्रदेश में है, और ये आपका परीक्षा जो झांसी के आसपास है। तो यहाँ देखिए, आप इसको मैप को देखिएगा, क्लास ये जो है ना आपका नाइन्थ के में ही है, सॉरी नहीं, ये आपका एलेवेंथ सॉरी नाइन्थ का ही है। देखिए इसमें यहाँ लिखा हुआ है, एक तो जितना भी हमारे देश में न्यूक्लियर रिएक्टर है जहाँ जहाँ उसका दिया है लोकेशन, और जहाँ जहाँ तापीय मतलब थर्मल पावर प्रोजेक्ट जहाँ जहाँ है। तो अब देखिए पूरे देश का मोस्ट जो इम्पोर्टेंट दिया हुआ है। देखिए सबसे ईस्ट में यहाँ नामरूप दिख रहा होगा आपका, ठीक ना। एक देखिए यहाँ परीक्षा दिख रहा है, और इस जगह सोनभद्र है, यहीं पे आपका ओबरा है, और यहाँ कहीं ना कहीं जो कोटा राजस्थान में है, ये आपका यहाँ पे कोटा में है। तो अगर आप ईस्ट टू वेस्ट जब आइएगा तो क्या हो जाएगा, नामरूप, ओबरा, परीक्षा और आपका ये कोटा। तो इसमें आंसर आपका जो देख लीजिए आपका पहले आपका ये दूसरा आसान है, दूसरा में देखिए तो ये तो होगा नहीं, दूसरा यहाँ है। फिर आपका जो है ना आपका ओबरा, ये तीसरा है, चौथा तो आपका आंसर क्या हो जाएगा सी, तो ये हो गया। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जितना भी यहाँ पे आप कुछ कुछ जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट है उसका आप पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण को एक बार मैचिंग कर लीजिए। मैं बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए मेन मेन इंपॉर्टेंट जो कि बहुत ही छुपा रुस्तम टाइप का नाम है। देखिए नामरूप सबको याद रहता है, लेकिन ये जो बो गइंग गांव है ये बहुत लोगों को कम नाम है। बरौनी तो बिहार में है तो सबको याद होगा ही, दुर्गापुर भी याद होगा। देखिए संथालडी बहुत लोगों को कम याद रहता है, चंद्रपुरा भी बहुत कम लोगों को याद रहता है, तलचर उड़ीसा में बहुत लोगों को याद होता है, कोरबा भी याद होगा, अमरकंटक भी याद होगा, रिहंद बहुत लोगों को याद नहीं होता है। सिंगरौली आपका एक मध्य प्रदेश में है। पनकी देखिए ये भी कहाँ है आपका, उत्तर प्रदेश में, हरदुआगंज ये कहाँ उत्तर प्रदेश में। तो ऐसे करके यहाँ पे देखो कोट्टागुंडम है, विजयवाड़ा। तो एक बार आप इसको वीडियो पॉज कीजिए अपने ढंग से, पूरब से पश्चिम और नॉर्थ टू साउथ, कुछ कुछ नॉर्थ टू साउथ आएंगे, जैसे कि यहाँ पर आपका हरदुआगंज हो जाएगा, फिर परीक्षा हो जाएगा, फतपुरा है, देखिए भुसावल है, हाँ ये उकई गुजरात में बहुत कई बार पूछ चुका है। अब देखिए यहाँ देखिए ऊपर गांधीनगर ऊपर में है, फिर आपका कौन सा हो गया, साबरमती हो गया। तो ऐसे करके फिर देखिए यहाँ पर आपका क्या है, वानकवाड़ी है, ठीक है। तो ऐसे करके देखिए बीच में कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसको थोड़ा सा ना आप मेनली गांधीनगर याद रखेंगे, अहमदाबाद रखेंगे और ये साबरमती, तो यही इसी में आपका कोई ना कोई फंस जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर आपका महाराष्ट्र में उड़न है, ठीक है ना। यहाँ देखिए तमिलनाडु में क्या है आपका नेवेली है, और सबसे साउथ में कौन सा तूतीकोरन है। सबसे साउथ का याद रखिएगा तूतीकोरन, फिर आपका नेवेली है, और फिर यहाँ आपका विजयवाड़ा आ रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे यहाँ राम, रामागुंडम एक थर्मल पावर है, ये ध्यान रखिएगा। न्यूक्लियर पावर जो प्रोजेक्ट है इसमें देखिए आप नॉर्थ टू इसको साउथ फैला, नरोड़ा उत्तर प्रदेश में, रावत भाटा, देन फिर आपका यहाँ उकई काकरापाड़ा, फिर तारापुर, और फिर यहाँ कैगा, और यहाँ पे कलक्कम, कलप, कलपक्कम। तो ये हो गया आपका नॉर्थ टू साउथ या साउथ टू नॉर्थ देगा, तो आप इसको आराम से अरेंज कर पाएंगे। नेक्स्ट Question चलते हैं। ये देखिए Question है, मेरे ख्याल से पढ़े तो सब होंगे, लेकिन वहाँ एग्जाम में बहुत लोगों का ना पसीना छूटना तय है। कुछ टूथपेस्ट में चमक शाइनिंग के लिए किस मिनरल्स का आ, किससे आता है, किस मिनरल्स का प्रयोग किया था? ऑप्शन था लाइमस्टोन, सिलिका और माइका। अब जब क्लास टेंथ का NCERT ओपन करेंगे, यहाँ देखिए लिखा हुआ एक बॉक्स में मिनरल्स और दंत मंजन से एक उज्जवल मुस्कान लिखा हुआ है। टूथपेस्ट आपके दांत साफ करते हैं, कुछ खनिज जैसे सिलिका, लाइमस्टोन, एल्युमिनियम ऑक्साइड और अलग अलग फॉस्फेट मिनरल स्वच्छता में मदद करते हैं, सफाई में मदद करते हैं। फ्लोराइड जो दांत को गलने से रोकता है, फ्लोराइड नामक मिनरल से प्राप्त होता है। मैक्सिमम जो टूथपेस्ट होता है टिटेनियम ऑक्साइड से सफ़ेद बनाए जाते हैं, जब जो कि रटाइल, इल्मिनाइट और एनाजाइट जैसे मिनरल से प्राप्त होता है। कुछ टूथपेस्ट जो चमक शाइनिंग प्रदान करते हैं उसका कारण क्या है? माइका अभ्रक है। टूथब्रश या पेस्ट की ट्यूब पेट्रोलियम से प्राप्त प्लास्टिक की बनी होती है। अब यहाँ देखिए इतने छोटे से चार पांच लाइन में कितना pt का फैक्ट दिया गया है, जो कि नॉर्मली हम लोग स्किप कर देते हैं, और ये क्लास NCERT में है। आंसर क्या हो जाएगा? अभ्रक। बाकी यहाँ सब जो भी चीज़ें नहीं पूछा है तो आप उसको एक बार ध्यान रख लीजिएगा, वहाँ से पूछा जा सकता है। वीडियो पॉज करके एक बार रीडिंग जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं थोड़ा सा फास्ट करने की कोशिश करूँगा, टाइम कम है और इसमें सारा आज हमको कवर करना है। अब ये देखिए, ये तो खैर आप लोगों ने पढ़ा होगा, भूदान ग्राम मूवमेंट, जिसे जो है ना रक्तहीन क्रांति के नाम से कहा जाता है, ये किसके द्वारा शुरू किया? ऑप्शन है विनोबा भावे, सुष्ठ भट्ट और ये था विनोबा भावे जी के जिस द्वारा किया गया था। अब यहाँ देखिए भूदान या ग्रामदान पढ़ के मैं सुनाता हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा। महात्मा गांधी ने विनोबा भावे, जिन्होंने अपने सत्याग्रह में सबसे निष्ठावान सत्याग्रही की तरह भाग लिया था। याद कीजिए व्यक्तिगत सत्याग्रह, पहले सत्याग्रही विनोबा भावे ही थे, को अपना आध्यात्मिक उत्तराधिकार घोषित किया था। किसने? महात्मा गांधी ने। किनको? विनोबा भावे को। ध्यान रखिए, उनकी गांधी जी के ग्राम स्वराज का कॉन्सेप्ट में गहरी आस्था था। गांधी जी की जब उनके मरने के बाद उनके संदेश के लोगों, संदेश को लोगों, लोगों तक पहुंचाने के लिए विनोबा भावे ने लगभग पूरे देश की पद यात्रा की थी। एक बार जब वो आंध्र प्रदेश के गांव पोचमपल्ली में बोल रहे थे तो कुछ लैंडलेस गरीब ग्रामीणों ने उनसे अपनी आर्थिक भरण पोषण के लिए कुछ जमीन मांगी। विनोबा भावे ने उनसे तुरंत तो कोई वायदा नहीं किया, परंतु उनको आश्वासन दिया कि यदि सहकारी खेती करें तो भारत सरकार से बात करके जमीन मुहैया करवाएंगे। आगे देखिए, अचानक श्री रामचंद्र रेड्डी उठ खड़े हुए। उन्होंने 80 लैंडलेस लोगों को 80 एकड़ भूमि बांटने की पेशकश की। इसी को कहा गया क्या? भूदान। कौन सा दान? भूमि का दान करना। बाद में विनोबा भावे ने यात्राएं की, अपना यह विचार पूरे देश में फैलाया। कुछ लैंडलॉर्ड ने जो अनेक गांव के मालिक थे, भूमिहीन को पूरा गांव देने की पेशकश की। इसे ग्राम दान कहा गया, ठीक ना। तो ग्राम दान पूरा गांव ही दे दिया, भूदान मतलब कि पार्टिकुलर देना, ठीक ना। तो परंतु कुछ लैंडलॉर्ड ने भूमि सीमा कानून से बचने के लिए भी अपनी भूमि का कुछ हिस्सा दान कर दिया। विनोबा भावे द्वारा शुरू किया गया इस भूदान ग्राम आंदोलन को ही रक्तहीन क्रांति के नाम से जाना जाता है। NCERT का फैक्ट हो गया, ओके। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, कहाँ से शुरू हुआ भूमिदान, ये आप आंध्र प्रदेश नाम याद रखिएगा। आंध्र प्रदेश राज्य हो गया, गांव का नाम पोचमपल्ली, ओके। नेक्स्ट चलते हैं अब। ये देखिए Question है, किसानों के फायदे के लिए जो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म हुआ है, मतलब संस्थागत सुधार, मतलब इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म जो हमारे देश की सरकार ने 1980-70 के जो बाद किया था, उसमें क्या है? लैंड रिफॉर्म, ग्रामीण बैंकों का निर्माण, किसान क्रेडिट कार्ड। अब यहाँ जब आप क्लास टेंथ का NCERT पढ़िएगा, एक टॉपिक है जो, जो भी क्या कहते हैं आपका टेक्नोलॉजी में रिफॉर्म हुआ है, जो आपका इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म, देखिए यहाँ टॉपिक ही दिया हुआ है। जब आप इसको पढ़िएगा तो इसमें आपको मिलेगा कि सरकार जो है ये आपका इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म के तहत जो है ना लैंड रिफॉर्म के लिए कानून बनाया है। फिर कई तरह के जो भूमि विकास कार्यक्रम लागू किया है, कई तरह के ग्रामीण बैंक सहकारी समिति का स्थापना किया है, और साथ ही साथ भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड भी लोगों को क्या है दिया है। इसको क्या है इंस्टीट्यूशनल ये रिफॉर्म है। ये जो है ना क्लास नाइन टेंथ के NCERT से Question. अब देखिए ये उस फर्स्ट राज्य का नाम बताइए जिसने कि छत पर, मतलब कि जो रूफ है उस पर जो है ना वाटर रेन वाटर हार्वेस्टिंग कानून द्वारा अनिवार्य नेसेसरी कर दिया, तमिलनाडु, राजस्थान, मेघालय। ये क्लास टेंथ का जब NCERT पढ़ेंगे तो वहाँ एक फैक्ट दिया हुआ है, तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट है जहाँ पूरे राज्य में हर घर में छत पर जो है ना रेन वाटर हार्वेस्टिंग का बनाना अनिवार्य कर दिया गया। कानूनी कार्रवाई होगी जब नहीं मानिएगा। एक Question और पूछा है इसी एग्जाम में, सरदार सरोवर डैम जो बना है उसमें कितने राज्यों को कवर करता है? ऑप्शन जो आप देख लीजिए, यही क्लास टेंथ के NCERT में दिया हुआ है। सरदार सरोवर बांध गुजरात में नर्मदा रिवर में बनाया गया है। यह भारत की सबसे बड़ी जल संसाधन प्रोजेक्ट है जिसमें चार राज्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान शामिल है। सरदार सरोवर परियोजना गुजरात के, इसे हटाइए। तो कहने का मतलब ये है कि अब आप देख सकते हैं BPSC ने आपको बता दिया कि भाई यहाँ यहाँ से पढ़ के आइए तो चीज़ आपके लिए बेहतर होगा। एक और Question है, रियो जो अर्थ समिट हुआ था 1992 में, एजेंडा 21 में क्या निहित था? अब मैं इसको देखिए, ये क्लास टेंथ से ही दिया हुआ है। तो Rio de Janeiro earth summit 1992 में हुआ था, डेट याद रखिएगा जून उन्नीस सौ बानवे में 100 से अधिक देशों के जो अध्यक्ष इसमें भाग लिए थे। प्रथम ये अर्थ समिट था, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे जो है ना, इसमें ये लोग ने क्या किया था, एक एजेंडा 21 पर सहमति बनाया था। एजेंडा 20 मतलब इसमें मेनली ये था कि कैसे पूरे पर्यावरण को संरक्षण किया जाए, कैसे सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जाए, इस सब का। तो एजेंडा 21 का मेन कॉन्सेप्ट देखिए यही था कि जो आपका एक संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण विकास सम्मेलन के तत्वाधान में राष्ट्राध्यक्षों द्वारा स्वीकृत किया गया था। इसका मेन उद्देश्य क्या था, एक तो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट हासिल करना, ठीक ना, जिसमें सभी का कॉमन इंटरेस्ट हो, आपस में जो आवश्यकताएं चीज़ें हो, गरीबी भुखमरी सब मिटाना। और एजेंडा 21 का मुख्य उद्देश्य प्रत्येक स्थानीय निकाय द्वारा अपना एजेंडा 21 तैयार करना। देखिए यहाँ से आपका फरा खरा आंसर यहाँ से मिल जा रहा है। तो ये जो मैं क्यों बता रहा हूँ, ये, ये तो मैं अभी 4-5 सैंपल लिया हूँ। अगर आप जो शिक्षक भर्ती का 68 का, इसके पहले जो BPSC को फन पूछा है वो सब कहीं ना कहीं आपके इसी न्यू NCERT क्लास 9 टू 12 का Question है। तो इसी चीज़ को मैं आज करने जा रहा हूँ। और ये बहुत ही समझिए कि ना रामबाण टाइप का कुछ जो टर्म आप लोग यूज करते हैं वही आपके लिए ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से होने जा रहा है। बस ध्यान से जो जो मैं बोलता जाऊंगा आप उसको क्या करना है, सुन लेना है। इसको एक या दो बार मेरे ख्याल को दो बार वीडियो अपना जो स्पीड बढ़ा के इसको देख लीजिएगा। इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर पीडीएफ पढ़ना है तो मैं ये पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप इसको एक बार देख लीजिएगा। तो आइए सबसे पहले जो ये जो पहला जो Question था, और यहाँ से जो है ना एक आप देख लीजिए क्रम। तो अगर जब मानसून जो रिटर्न होता है, देखिए आप यहाँ सब 1 सितंबर के आसपास यहाँ आपका राजस्थान के पास 15 सितंबर देखिए किसको टच कर रहा है, मोटा मोटी चंडीगढ़, जयपुर ऐसे करके आ रहा है। फिर आपका जब ये 1 अक्टूबर हो जाता है तो यहाँ देख लीजिए लखनऊ को मोटा मोटी पार कर, लखनऊ के लखनऊ, के पार और ये भोपाल के आसपास से चला जा रहा है, मुंबई को भी पार कर जा रहा है। फिर ये देखिए हैदराबाद, देखिए पूछेगा जो नज़दीक में होगा, क्योंकि हैदराबाद देखिए ना जस्ट क्रॉस कर रहा है, ठीक ना, इसलिए पूछ रहा है। बेंगलोर देखिए पंद्रह नवंबर पे पूछेगा आपका कन्फर्म। यहाँ देखिए आसपास आपका एक दिसंबर के आसपास देखिए तिरुवनंतपुरम जा रहा है, एकदम पूछने का चांस बनता है। फिर यहाँ पे श्रीलंका यहाँ आ रहा है पंद्रह दिसंबर को। तो ये देखिए मतलब कि पंद्रह दिसंबर के बाद हमारे देश से मानसून पूरी तरह क्या होता है, वापस हो जाता है। ओके, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। हमारे एटमॉस्फेयर में कितना कौन सा गैस है, नाइट्रोजन 78 परसेंट, NCERT क्लास सिक्स का डेटा है। ऑक्सीजन 21 प्रतिशत, कार्बन डाइऑक्साइड कई बार पूछता है zero point zero three percent, और आर्गन जो है zero point nine three percent, और बाकी कितना ही है। तो, तो पहला में ये, दूसरा में ये, तीसरा में आर्गन का क्रम आएगा, चौथा में आपका कौन होगा, कार्बन डाइऑक्साइड, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, जब वर्षा होती है तो सबसे पहले क्या होता है, पानी का होता है इवोपरेशन, बाष्पीकरण होता है, तब फिर जो है ना आपका क्या होता है, कंडेंसेशन होता है, तब आपका क्या होता है, बर्फन होता है, तब जाके यहाँ पे फॉल होता है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पूरे जो पानी का जो हंड्रेड परसेंट अगर वाटर देखा जाए पूरी दुनिया में, तो जो लवण वाला पानी है कितना, ninety seven point three percent है, और बाकी देखिए आइस कैप में जीरो पॉइंट टू है, ग्राउंड वाटर में जीरो पॉइंट सिक्स एट है, फ्रेश वाटर लेक में जी पॉइंट जीरो जीरो नाइन है, ठीक ना। बाकी इनलैंड सी और सॉल्ट लेक में इतना है, एटमॉस्फेयर में इतना है, और रिवर में देखिए सबसे कम रिवर में पानी है फ्रेश। तो ये देखिए फ्रेश, तो ये तो लवणता वाला पानी, इसको छोड़ दीजिए। फ्रेश वाटर का आप ध्यान रखिएगा, जो है सबसे ज़्यादा कहाँ है, ग्राउंड वाटर में, देख रहे हैं सबसे ज़्यादा ग्राउंड वाटर में, सबसे कम कहाँ है, नदियाँ में पानी है। तो इसको थोड़ा सा आप क्रम फजाने देगा तो देख लीजिएगा। बाकी जो हमारे जो क्या कहते हैं आपका जो महासागर है, वहाँ ठंडी और जो गर्म जलधारा ये तो खैर आपको याद ही करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी मैं कुछ कोशिश करता हूँ। देखिए जो लाल वाला है वो तो आपका वार्म करंट है, और जो ठंड वाला कोल्ड या ठंडा ठंडी जलधारा है। तो यहाँ देखिए मोटा मोटी आप ये याद रखिए, यहाँ से जिस भी करंट का ओरिजिन होगा इस इलाके से और इधर जब जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है वो कोल्ड सॉरी हॉट होगा या मतलब कि वार्म होगा। अगर इधर से जिसका ओरिजिन होगा तो वो मोस्टली आपका क्या होता है, कोल्ड होता है। तो कुछ कुछ जो आपको याद रखना है, जैसे कि BPSC वाला Question पूछ दिया था, ये जो नॉर्थ इक्वेटर करंट कौन सा जलधारा था, आप देखिए ऑब्वियस सी बात है कि जो उल्टी जो धारा में जो दिशा ये बहती है पानी की, देखिए गर्म हो जाएगा, ठीक ना। फिर देखिए गल्फ आपका और में ही है, हाँ किनारे देखिए इधर से ज़्यादा ये ठंडी हो जाती है। और ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट ये आपका कैसा है, हॉट ही है, मतलब वार्म ही है। लेब्राडोर कैसी है आपका, आ, आ, मतलब कि कोल्ड है, ये आप थोड़ा ध्यान रखिए। कैलिफोर्निया का कैसा है, कोल्ड है, ओके। अलास्का कैसा है, गर्म है। फिर यहाँ देखिए जो इधर जो ओसोस्की इधर जापान का जाता है, इधर ठंडी है, और ये वाला क्योसुक्स क्या है आपका, गर्म वाला है, तो इसको ध्यान रखिएगा। बा, बाकी जब इधर साउथर्न पार्ट में आइएगा तो एक फॉकलैंड, ये कई बार पूछ चुका है, देखिए ठंडी जलधारा है।
अगुलास का ये आपका गर्म वाला है, बेंगुलिया का ये कौन सा आपका ठंडी वाला है। तो बस ये एक बार ना इसको क्रम देख लीजिएगा, तो इसमें पूछ सकता है कि मैचिंग देखिए कौन कौन सा है। मैचिंग नहीं मतलब कि दो ऑप्शन देगा, पूछेगा कौन सा ठंडा है कौन सा गर्म। अगर एक दो याद होगा तो आप वहाँ आराम से हीट करके बना देंगे, ठीक। नेक्स्ट ये देखिए जो है पूरे दुनिया में जो आबादी की जहाँ तक बात होती है, BPSC और Question यहाँ से पूछ चुका है। ये क्लास शायद नाइन्थ के NCERT में दिया हुआ है। देखिए 500 बीसी में पूरे दुनिया की आबादी देखिए जो है ना आपका, एक मिनट, पूरे दुनिया का जो आबादी आपका देखिए 500 बीसी में कितना था, लगभग आपका 100 मिलियन था। फिर जब मोटा मोटी जब एक ईस्वी के आसपास आया तो 170 मिलियन हो गया। फिर जब हज़ार ईस्वी आया तो दो सौ पैंसठ मिलियन हो गया। पंद्रह सौ ईस्वी के आसपास चार सौ पच्चीस मिलियन था। फिर अठारह सौ में देखिए नौ सौ मिलियन हो गया। उन्नीस सौ में एक हज़ार छः सौ पच्चीस मिलियन हो गया। उन्नीस सौ पचास का याद रखिएगा पच्चीस सौ बिलियन हो गया। उन्नीस सौ चौहत्तर में देखिए इतना बिलियन हो गया। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे का याद रखिए इतना हो गया। और दो हज़ार पच्चीस तक जो है ना इतना होने का चांस है। तो कहने का मतलब ये है, आप ये याद रखिए, शायद ये वाला पूछ चुका है कि पाँच सौ बीसी में पूरी दुनिया की आबादी कितनी थी, ठीक। अब जो आप हिमालय पर्वत है तो हिमालय पर कुछ फैक्ट देख लीजिए, आपको पता है ये एक अर्धवृत्त के रूप में फैला हुआ है, ठीक ना। अर्धवृत्त के रूप में फैलने का मतलब ये है कि ये 2400 किलोमीटर लंबा है, ठीक ना। और इसकी चौड़ाई अगर देखा जाए जो वृत्त है कश्मीर में 400 किलोमीटर है, और इधर जब आता है वरना तो घट के कितना हो जाता है, 150 किलोमीटर हो जाता है। पश्चिमी भाग की अपेक्षा इधर का चूँकि पश्चिमी भाग है, पूर्वी भाग की ऊंचाई में अधिक विविधता है, मतलब यहाँ ज़्यादा आपका उबड़ खाबड़ है, इतना आप ध्यान रखिएगा। बाकी इसका जो औसत जो यहाँ का जो पीक है, जो शिखर है, उसकी ऊंचाई लगभग ना 6000 मीटर है। देखिए शिखर मतलब जैसे ये मान लीजिए पर्वत है, इसमें ऐसे कोई शिखर जो होता है, ठीक ना, एवरेज जो इसकी ऊंचाई कितनी है आपका 6000 मीटर है। बाकी कुछ कुछ का नाम याद रखिए, जैसे माउंट एवरेस्ट का आपका नेपाल में है इतना मीटर है, कंचनजंगा भारत में है, मकालू नेपाल में, धौलागिरी नेपाल में, इसको आप ध्यान रखिए। बाकी नंगा पर्वत जो है भारत में, अन्नपूर्णा नेपाल में, नंदा देवी भारत में, कामेट भारत में, नामचा बरवा भारत में, रुगुला मंधाता ये कहाँ है नेपाल में। एक बार क्रम दिखा देता हूँ मैं, मैं जो है ना आपका वेस्ट टू ईस्ट एक क्रम आपको बता देता हूँ, तो मोटा मोटी आप इसमें ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ के टू है, फिर आपका यहाँ देखिए कामेट है, नंदा देवी हो गया, यहाँ देखिए धौलागिरी हो गया, अन्नपूर्णा है, यहाँ आपका माउंट एवरेस्ट है, ये मकालू है, ये कंचनजंगा है, ठीक ना। तो इतना आपने इसको क्रम का एक बार मोटा मोटी ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ से Question एक दो बार पूछ चुका है।
जब हिमाद्री या ग्रेट हिमालय के आप अगर दक्षिण में आइएगा तो यहाँ लिखा हुआ हिमाद्री के साउथ में जो स्थित श्रृंखला सबसे अधिक असम, असम मतलब असमान है, ठीक ना, इसको निम्न या लोअर हिमालय भी कहा जाता है। इसमें मेनली क्या है, ये ज़्यादा कंप्रेस हो गया है, ठीक ना, और ये कई अलग-अलग जो चट्टान से बना हुआ है। इसकी ऊंचाई जो है ऑन एवरेज सैंतीस सौ मीटर से लेकर पैंतालीस सौ मीटर के बीच है और औसत जो चौड़ाई इसकी पचास किलोमीटर है, ठीक। जबकि पीर पंचाल श्रृंखला सबसे लंबा है और इसमें ध्यान रखें, बाकी धौलाधार या महाभारत श्रेणी इसी का हिस्सा है। इसी श्रृंखला में कश्मीर की घाटी भी आता है, हिमाचल के कांगड़ा कुल्लू की घाटी भी स्थित है, ठीक ना, तो ये ध्यान रखिएगा। अब इसके दक्षिण में आपका शिवालिक पड़ता है। शिवालिक का क्या खासियत है, इसकी जो है ना औसत, चूंकि देखिए BPSC 68 में ना वायुमंडल में क्षोभ मंडल की एवरेज हाइट पूछ चुका है, तो औसत देके पूछा जा सकता है, इतना ध्यान रखिएगा। फैक्ट आपको याद रखना ही पड़ेगा और कोई चारा नहीं है। औसत ऊंचाई देखिए नौ हज-, नौ सौ से लेकर ग्यारह सौ मीटर के बीच है, चौड़ाई लगभग दस से लेकर पचास, सबसे कम चौड़ाई शिवालिक की है। अगर स्टेटमेंट बेस्ड Question पूछेगा तो आप यहाँ पे चीज़ें बता सकते हैं, ठीक ना। बाकी इसमें आपको पता है कि अवसादों से बना हुआ है, ठीक ना। अ, यहाँ पे कई तरह के दून है, जैसे कि देहरादून है, कोटली दून है और पाटलिपुत्र है, तो ये सब चीज़ें ध्यान रखें। बाकी सब आपने पढ़ा भी होगा तो आपका रिवाइज हो, हो जा रहा है, ठीक ना। अब यहाँ देखिए जो पूरा का पूरा आपको ये क्लास नाइन्थ का, अ, मैप, सॉरी पूरा पूरा फिजिकल मैप ऑफ इंडिया है, यहाँ से Question पूछ चुका। मैं कुछ कुछ जो चीज़ें इंपॉर्टेंट आपसे बताना चाहता हूँ। देखिए अगर क्रम लगाने कभी अगर एग्जाम में Question पूछेगा, देखिए यहाँ काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ये हो गया एक पहला तीन क्रम तो ये पूछ सकता है। आगे देखिए यहाँ पे नदियों का क्रम देखिए, सिंधु, झेलम, ठीक ना, रावी, सतलज, ठीक। अब कुछ जो पर्वत है, जैसे कि यहाँ देखिए सबसे इधर जो राजस्थान में अरावली का है, ठीक ना। अरावली के बाद आपका देखिए यहाँ अरावली है, तो फिर यहाँ देखिए आपका विंध्यन है, ठीक ना, विंध्यन याद रख सकते हैं। मतलब अगर क्रम देगा क्या, north to south, Aravalli, Vindhyan, Satpura, Mahadev, ठीक ना, ये क्रम याद रखें आप। फिर अगर यहाँ पठार की बात करेगा, प्लेट्यू की बात करेगा, अगर इधर पश्चिम से पूरब की दिशा में, तो यहाँ आप देखिए एक मालवा का पठार आपको दिखाई पड़ रहा होगा। फिर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, छोटा नागपुर का पठार हो जाएगा। ये सब आप क्रम याद रखेंगे। उसके बाद देखिए तमिलनाडु के तट को कोरोमंडल बोलते हैं, केरला को मालाबार बोलते हैं, ये सब बताने की जरूरत नहीं, मेरे ख्याल से आप लोग पढ़े भी होंगे, ठीक। एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, 64 या 65 में Question पूछा, अ, सबसे साउथ में कौन सी पहाड़ी है, इसका नाम है कार्डामम की पहाड़ी, सबसे साउथ में, ठीक। बाकी जो है, अ, चीज़ें इसमें आप लोग जानते ही होंगे, तो मैं इसमें ज़्यादा टाइम, अ, नहीं बता तक कि खपत करूँगा। अब इसमें नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिए, जो ब्रह्मपुत्रा जो, अ, नदी जो, अ, मानसरोवर झील से निकलते हुए जो ऐसे यहाँ पे जो असम में अरुणाचल में मूर्ति है ना, यहाँ एक गौर्ज का ये निर्माण करती है, तीखा मोड़, ये यू तरह का शेप बनाती है। यूपीएससी को फन पूछा है कि कौन सी नदी भारत में प्रवेश करने वक्त यू का शेप बनाती है, उसका नाम कौन सा है? ब्रह्मपुत्रा। ओके, अब यहाँ पे कुछ कुछ चलते हैं जो नॉर्दर्न में प्लेन है, जो उत्तरी मैदान हमारे देश का है, वो तो पता है आपको नदियों के सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्रा, इनकी सहायक नदियों के लाई गई जो अवसादों से बना हुआ, सेडिमेंट से बना हुआ, इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास है और इसका लगभग चौबीस सौ किलोमीटर लंबा है और लगभग दो सौ चालीस से लेकर ऑन एवरेज समझिए कि आपका तीन सौ बीस किलोमीटर ये चौड़ा है। ब्रह्मपुत्रा नदी में एक माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी है, द्वीप है बीच में बने, यहाँ लोग निवास भी करते हैं। ओके, बाकी नॉर्दर्न प्लेन के सब बात विशेष आपको जानने की जरूरत नहीं। हाँ, अब जैसे ही आपका शिवालिक खत्म होता है, शिवालिक के बाद जो ढाल पर आठ से लेकर छः किलोमीटर की पट्टी में जो है ना एक निक्षेप जमा है, इसको भावर कहा जाता है, जहाँ नदियाँ विलुप्त हो जाती। इस पट्टी के दक्षिण में फिर नदियाँ निकल जाती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, तराई को फन पूछ चुका है। यह जो है ना वाइल्ड लाइफ, यहाँ दलदली भूमि के होने की वजह से यहाँ घना जंगल है, ठीक ना, ये ध्यान रखिएगा। अब आप जब साउथ में आइएगा तो आपको पता है कि वेस्टर्न घाट, ठीक है, जो वेस्टर्न घाट है ईस्टर्न घाट की अपेक्षा ऊंचा है, जो आपका ये वाला भाग है। देखिए अगर इंडिया का देखिए ये भाग ऊंचा है तभी तो सारा नदियां का फ्लो इधर होता है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा कुछ कुछ नदियाँ इधर भी बहती, लेकिन मैं जो ढलान आपका इधर है, इसलिए कहा जाता है पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे। अगर यही Question स्टेटमेंट देके पूछ सकता है आपका, पूर्वी जो घाट है 600 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में पश्चिमी घाट के देखिए 900 से लेकर 1600 मीटर तक है। आ रहा समझ में? तो पूर्वी घाट का विस्तार महानदी घाटी से लेकर नीलगिरी तक है। आप यहाँ देखिएगा, यहाँ उड़ीसा महानदी से लेकर जो है ना यहाँ नीलगिरी तक है, ये कहा रहा है। और पूर्वी घाट एक फतत नहीं है, कटा फटा है, क्यों? यहाँ नदियाँ बहुत सारा इसको काट दी है। बाकी सब आप लोग जानते होंगे। हाँ, पश्चिमी घाट में कौन सी वर्षा होती है? पर्वत, क्योंकि ये जो ये ऊंचा है यहाँ पे और यहाँ वर्षा बहुत खतरनाक ज़्यादा होती है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिए केरला में पर्वतीय वर्षा होती है। नेक्स्ट चलते हैं कि आपको अन्ना मुडी का जो ऊंचाई याद रखिएगा और डोडा बेटा का याद रखिएगा, ठीक ना। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा कौन सा है? महेंद्रगिरी, ये भी पूछा जा चुका है, ठीक। अब इसमें नेक्स्ट चलते हैं। देखिए ब्रह्मपुत्रा नदी के बारे में वही मैं आपको बता दें, यहाँ पे Question यही सेम टू सेम BPSC पूछा है, ठीक ना। ये जो नदी है देखिए मानसरोवर झील के पूरब तथा सिंधु सतलुज के स्रोतों के काफ़ी नज़दीक से निकलती है। Question ये भी पूछ सकता है कौन सी नदियों का स्रोत जो है ना आपका आ, क्या कहते हैं सिंधु के आसपास है, ठीक ना। तो ये सॉरी सिंधु और सतलज के आसपास है। ऐसे कुछ Question कैसा भी पूछने दीजिए, बस आपके पास वो कॉन्सेप्ट इन्फॉर्मेशन होगा तो आप आराम से उसको हिट कर जाएंगे एग्जाम हॉल में, ठीक ना। अब यहाँ कहता है कि हिमालय के पैरेलल, आपको पता है कि जब नदी यहाँ से निकलती थी हिमालय के पैरेलल, फिर यहाँ अरुणाचल प्रदेश और नामचा बर्मा शिखर इतना के पास पहुंचकर यह अंग्रेजी में यू अक्षर का मोड़ बनाकर भारत में अरुणाचल प्रदेश में गॉर्ज के माध्यम से प्रवेश करती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया, ध्यान रखिएगा। यहाँ इसे दिहांग कहते हैं, ठीक ना। तो बाकी दिबांग, लोहित, कोयला एवं दूसरी इसकी सहायक नदियाँ आके इसमें मिलती है असम में। चलिए तो नेक्स्ट चलते हैं। अब गोदावरी द्रोणी का जो कोई मेन कॉन्सेप्ट ये है कि देखिए ये जो आपका पेनिनसुलर प्लेट की सबसे बड़ी नदी है, पहली बात तो ये महाराष्ट्र के नासिक से निकल रही है, पश्चिमी ढाल की तरफ निकलती है। इसकी लंबाई लगभग पंद्रह सौ किलोमीटर है। यह बंगाल खाड़ी में गिर जाती है। ये जो है ना आपका इसका महाराष्ट्र में है, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश में स्थित इसका जो ड्रेनेज सिस्टम अवेलेबल है। इसका कुछ सहायक नदी BPSC पूछता है। देखिए इसमें मेनली जो एक वैन गंगा और पैन गंगा ध्यान रखिए, बाकी पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मंजारा तो है भी। हाँ, एक अलग वीडियो में पूरा रिवर का जितना भी सहायक नदियाँ मैं एक अलग अलग वीडियो बना दूंगा, लगभग दस पंद्रह मिनट, मिनट के वीडियो में, उसको अलग से देख लीजिएगा। बाकी इसका जो बड़े आकार विस्तार की वजह से इसको दक्षिण गंगा कहा जाता है, ध्यान रखिए दक्षिण गंगा कहा जाता है। बाकी जो है ना आपको ये चीज़ें मैं, हाँ अब मानसून का आगमन का देख लीजिए, मैं कैसे लेटर तो बता दिया। देखिए आगमन देखिए सबसे पहला देखिए इस इलाके में देखिए एक जून को आ रहा है, ओके। फिर जो है आपका यहाँ पे पाँच जून को यहाँ पहुँच गया, हैदराबाद के आसपास पहुँच चुका है पाँच जून, ठीक। एग्जैक्ट देखिए मुंबई कब पहुँच रहा है, लगभग दस जून के आसपास। ऐसे देखिए मुंबई भुवनेश्वर के नज़दीक गुजर रहा है। अब पटना भी देखिए कहाँ पहुँच रहा है, दस जून को पहुँच रहा है। यहाँ देख लीजिए ऐसे करके घुमा हुआ है इस इलाके में, ये मानिश्राम के आसपास एक जून के आसपास यहाँ भी पहुँच जा रहा है, ठीक। फिर देखिए ऐसे घोड़ा बांग्लादेश का, इसको तो छोड़ दीजिए। कलकत्ता कोई एग्जैक्ट ना, लेकिन ये लगभग सात जून इसको मोटा, लेकिन पूछेगा नहीं है, ठीक। नेक्स्ट देखिए आप यहाँ देखिए अहमदाबाद पंद्रह जून के आसपास यहाँ आ चुका है और ऐसे घूम गया है कानपुर के आसपास, ठीक ना। फिर एक जुलाई में यहाँ और पंद्रह जुलाई को पूरा भारत में बारिश हो जाता है, ये भी पूछा जा सकता है। पंद्रह जुलाई एक से लेकर पंद्रह जुलाई पूरा जो है आपका मानसून का बारिश जो है इधर से जो मानसून आता है वो आपका हो जाता है, ठीक। गर्मी के दिनों में मई जून के महीने में लू चलता है हमारे देश में। ये धूल भरी गर्म भरी सूक्ष्म पवनें होती है जो कि दिन के समय भारत के उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र में चलती है। ये देखिए हम देखा भारत के उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र में चलती है, इधर साउथ में ये नहीं चलती है। Question यहाँ से पूछा जा सकता है डेट मतलब देखे। और ये शाम तक चलती है। इस हवा का सीधा प्रभाव घातक होता है दिन के समय में। उत्तरी भारत में मई के महीने के दौरान सामान्यतः धूल भरी आंधियाँ आती है। ये आंधी मतलब कि परमानेंट नहीं होती है, अस्थायी रूप से शाम के टाइम में कभी कभी इसमें ठंडा भी पहुंचाता है, तापमान को कम कर देता है और हल्का फुल्का बारिश भी कराता है, ठीक ना। तो ध्यान रखिएगा। इसके साथ ही जो इसमें कुछ कुछ जो जब देखिएगा ना बर्फ भी गिर जाता है। तो बैसाख के महीने में होने वाले हो, होने के कारण पश्चिम बंगाल में इसको काल बैसाखी भी कहा जाता है। इस बार इसी का बारी इसी को का बारी हो सकता है। ग्रीष्म ऋतु के अंत में कर्नाटक, केरल में प्रायः पूर्व मानसून, प्री मानसून बारिश होती, इसके कारण आम जल्दी पक जाता है, इसको आम्र वर्षा कहा जाता है। 68 में यही Question पूछा था, ठीक। ये क्लास नाइन्थ और एलेवेंथ के दोनों NCERT में आपका दिया गया। ये देखिए एक आपका, क्योंकि जो मैप से Question BPSC बहुत पूछा, जो NCERT मैप दिया हुआ है। देखिए जनसंख्या डेंसिटी है यहाँ पे, तो मैं यहाँ आपको यहाँ क्यों दिखा रहा हूँ, आप देखिए 250 से कम, फिर दो सौ पच्चीस, आप यहाँ देखिए लाल वाला देखिए जहाँ 1000 से ज़्यादा डेंसिटी है, तो देखिए कितना कौन सा है आपका, बिहार और आपका पश्चिम बंगाल, इसी में लाल है, ठीक ना। तो इसलिए अगर पूछेगा कि 1000 से अधिक डेंसिटी वाला देश में 5 राज्य है, बिल्कुल ही स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक ना। तो ये थोड़ा सा ना यहाँ पे आप 250 से कम देखिए ज़्यादा है, देखिए इधर सब 250 से कम वाला है, ये सब ज़्यादा है, ढाई सौ से कम वाला, ऐसे करके Question पूछा जा सकता है। एक मैं बताया कि हाँ ऐसा Question बन सकता है, बाकी आप जब पढ़ेंगे तो इसको ध्यान रखेंगे। बाकी आंध्र प्रदेश के गठन के बाद 2 जून 2024 को तेलंगाना 29वां राज्य बना है, ये चीज़ें आप इसमें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। लेकिन अगर सिंपल राज्य की अगर बात कीजिएगा देखिए तो ठीक है, ये 5 अगस्त 2019 से पहले 29 तो राज्य था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर को दो भाग में बांट दिया गया है, अब 28 सिंपल राज्य हो गया और 8 यूटी है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये डेट आप याद रखिएगा जम्मू कश्मीर को कैसे कब किया। बाकी ये देखिए क्या है कि जनसंख्या का जो डिस्ट्रीब्यूशन ये क्लास सिक्स के NCERT में दिया हुआ, नाइन्थ के NCERT में दिया गया। तो ग्यारह की जनगणना के अनुसार कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूशन है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश, then Maharashtra, then Maharashtra Bihar बराबर है, पश्चिम बंगाल थोड़ा सा कम है, फिर आंध्र प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, इधर राजस्थान दोनों बराबर है, कर्नाटक, फिर गुजरात दोनों बराबर है, उड़ीसा, केरला, झारखंड, असम, पंजाब, छत्तीसगढ़, ऐसे करके। यहाँ देखिए एक प्रतिशत इतने हैं, भारत दो वाला ये है। तो फिर देख लीजिएगा कैसे कैसे प्रतिशत है, तो एक अगर याद रह जाए, हो सकता है एग्जाम में पूछ दे। Then फिर कैसे कैसे हमारे देश का जनसंख्या का ग्रोथ रेट हुआ है, देखिए एक इक्यावन से लेके इकसठ तक में देखिए थोड़ा सा ना, सॉरी इकसठ से लेके इकहत्तर देखिए बढ़ा, फिर घटा, फिर घटा, फिर घटा। तो अगर स्टेटमेंट में मैंने आपको Question पूछेगा कि 1971 के क्या कहते हैं, उन्नीस सौ इकसठ इकहत्तर के बाद से जो है ना देखिए लगातार जनसंख्या जो है ना, मतलब ग्रोथ रेट हमारा जो है ना प्रति दशक जो है गिरता जा रहा है। हाँ आबादी बढ़ रहा है अलग बात है, लेकिन जो जो दशकीय वृद्धि है वो लगातार जो है डिक्लाइन हो रहा है। ये एक अलग तरह का स्टेटमेंट बन सकता है। बाकी हमारे देश की सरकार ने पहली बार जो नेशनल जो पॉल्यूशन, सॉरी पॉपुलेशन नीति कब लाया था? उन्नीस सौ बावन में लाया था। भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम को भी शुरू किया था, ठीक ना, ये बात ध्यान रखिएगा। बाकी राष्ट्रीय जनसंख्या नीति एक बार दो हज़ार में भी आया था, ठीक। राष्ट्रीय जनसंख्या दो हज़ार में चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने, शिशु मृत्यु दर को प्रति हजार सौ से कम करने, व्यापक स्तर पर टीका लगाने, ये सब इसमें काम किया गया था। किसमें? राष्ट्रीय जनसंख्या नीति पे। भारत का एकमात्र जो एक्टिव जो वोल्केनो है बैरन द्वीप पे है। ये कहाँ? अंडमान निकोबार द्वीप के बैरन। ये एग्जाम में कई बार पूछ चुका है, हालांकि आप लोग जानते भी होंगे, नहीं बताना चाहिए लेकिन फिर भी बता दिया। देखिए नर्मदा का उद्गम कहाँ होता है? आपका अमरकंटक की पहाड़ी के निकट होता है। पश्चिम की ओर एक जो है ना भ्रंश घाटी में बहता हुआ यह अरब सागर में क्या होती है? गिरती है। ये भी एक गहरा गौर्ज बनाती है। और यहीं पर कौन सा प्रताप है? धुआंधार जल प्रताप है। ये Question इस बार के टीचर भर्ती एग्जाम में पूछ चुका है। भारत में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात आपका कावेरी नदी पर बनती है, इसे शिव समुद्रम के नाम से जाना जाता है। ओके, यहाँ जो इस इससे जो बिजली बनता है, उत्पादित विद्युत मैसूर, बंगलोर और कोलार स्वर्ण क्षेत्र को प्रदान की जाती है। Question अगर स्टेटमेंट बेस बना के पूछेगा तो यहाँ देख लीजिएगा। देन फिर हमारे देश में क्या होता है कि अक्टूबर नवंबर का महीना गर्म गर्म बर्फा ऋतु से शीत ऋतु में हम लोग जो है परिवर्तन का काल होता है। अक्टूबर, अभी आएगा अक्टूबर नवंबर, हम लोग फिर अब गर्मी से कहाँ आ जाएंगे? ठंड के मौसम में आ जाएंगे। तो मानसून जब रिटर्न होने के <clears throat> से आसमान साफ और तापमान में वृद्धि हो जाती है। दिन का तापमान उच्च होता है जबकि रातें ठंडी और सुहावनी। सब देख लीजिएगा एक बार तो पूछा जा सकता है। हाँ, ध्यान रखिएगा क्या होता है, अभी का जो महीना है अगस्त और सितंबर का महीना है, इसमें क्या है, हाई टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी ज़्यादा है। ऐसे वजह से क्या होता है, मौसम हम लोग को लगता है बहुत ही मतलब कि अजीब तरह का बॉडी हो जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, क्वार की उमस के नाम से जानते हैं। इस समय को ध्यान रखिएगा, ठीक। अक्टूबर के बाद तो टेम्परेचर गिरता ही, आपको पता ही है। <clears throat> नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, ये देखिए यूपीएससी Question यहाँ से बनाया था, एक स्टेटमेंट बना के मैं बोलता हूँ, स्टेटमेंट देखिए, यहाँ ध्यान देखिए, यहाँ आपको दिख रहा होगा कौन सा वन है, ये पर्वतीय माउंटेन फॉरेस्ट है। स्टेटमेंट बना के Question पूछा कि भारत के उत्तर सॉरी मध्य प्रदेश में पर्वतीय वन पाया जाता है। अब देखिए पर्वतीय वन का मैप देखिए कहाँ तक है, ये आपका ये वाला इलाका जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड यहाँ है, और एक यहाँ अरुणाचल प्रदेश में है। आप इसको देखिए यहाँ से भी अब एग्जामिनर का ध्यान जा रहा है। अब हराम देखिए यहाँ पे कौन सा है, ट्रॉपिकल जो है ना एवरग्रीन फॉरेस्ट, कहाँ कहाँ पे ये इलाका देखिए, ये आपका अरुणाचल प्रदेश, असम, ये पूरा मेघालय, ये सब देखिए कौन सा है आपका एवरग्रीन वाला फॉरेस्ट है। यहाँ भी देखिए कुछ कुछ एवरग्रीन वाला है, यहाँ भी कौन सा है एवरग्रीन वाला। तो ये आप थोड़ा सा देख लीजिए कहाँ कहाँ कौन सा है, ठीक ना। फिर मैनग्रोव देखिए, यहाँ मैनग्रोव है, यहाँ मैनग्रोव है, यहाँ मैनग्रोव है, ठीक। तो इसको थोड़ा देख लीजिएगा तो आपका। बाकी ये देखिए बीच में सब कटीला वन है, और ये वाला देखिए पनपाती का एरिया देखिए सबसे ज़्यादा है, डेफिडियस का देखिए जो है ना ये इसका एरिया देखिए सबसे क्या है, ये ज़्यादा है, ये Question पूछा सकता है, ठीक है। तो मैं सिर्फ आपको क्लू दे रहा हूँ कि हाँ देखिए ऐसा आपका ध्यान जाना चाहिए। बाकी जो ट्रॉपिकल जो फॉरेस्ट होता है तो इसमें देखिए क्या क्या जानना है। इसका लोकेशन वेस्टर्न घाट में, जहाँ बर्फा लगभग ढाई सौ सेंटीमीटर से ज़्यादा ही होता है, ठीक ना। लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार के असम के ऊपरी भाग देखिए, असम पूरा असम नहीं, अगर स्टेटमेंट देगा असम के पूरे में तो नहीं, गलत तो गलत, ठीक ना। तमिलनाडु के तटीय तक सीमित है, इसका एकदम लोकेशन याद रखिएगा। यहाँ बर्फा 200 सेंटीमीटर से अधिक हो जाता है, यहाँ 60 मीटर से ज़्यादा ऊंचाई के वन पाए जाते हैं, वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक ना, और ध्यान रखिएगा। यहाँ जो है ना <clears throat> ये हो गया। नेक्स्ट जो है ना यहाँ पे हमेशा यहाँ वन हरा भरा ही रहता है, ठीक। और यहाँ जो वन पाए जाते हैं ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आबूनुस, इसको एबोनू भी कहते हैं, महागनी, रोजवुड, रबर। तो पूछेगा रबर किस वर्षा वन का है, तो हो गया सिंकोना, ठीक ना। यहाँ पे बाकी जानवर वानवर तो नहीं पूछता है कभी। देखिए यही देखिए कितना ऊंचाई है, पूरा दिन घना घना है एकदम, ये देख रहे हैं लताएं एक दूसरे से लटका होता है इस फॉरेस्ट में। नेक्स्ट चलते हैं जो पनपाती होता है, इसमें देखिए क्या है, ये इंडिया के सबसे बड़े एरिया में फैला हुआ, पहला तो यही हो गया। इसको मानसूनी वन भी कहते हैं। बरसात सात सौ सत्तर से लेके दो सौ सेंटीमीटर के बीच होता है, ठीक ना। और छः से आठ सप्ताह के लिए अपना ये पत्ती गिरा देता है, ठीक ना, इसलिए इसको पनपाती कहा जाता है। बाकी ये भी दो पार्ट में है। इसमें देखिए एक इसको आर्द्र बोलते हैं, इसको एक शुष्क ड्राई बोलते हैं। आर्द्र या जो इसमें वर्षा सौ से लेकर दो सौ होता है। तो यहाँ देखिए एरिया देखिए कौन कौन सा राज्य में होता है, ये देख लीजिए। सागौन इसके प्रमुख प्रजाति इसमें पाया जाता है। बाकी बांस, साल, शीशम, चंदन का पेड़ क्या है पन, आपको पूछेगा क्या, ये आर्द्र वाला है, ध्यान रखिएगा। बाकी रबर, कुसुम, ये सब ध्यान रखिएगा। रबैर है, कुसुम, अर्जुन सहतूत है। शुष्क ड्राई में देखिए बर्फा इतना होता है, ठीक है ना। बाकी इसमें आपके हाँ यहाँ कौन सा वन, यहाँ भी सागौन, साल, पीपल, नीम का वृक्ष इसमें पाया जाता है। बस इतना खत्म हो गया। बाकी जानवर सब का नहीं पूछता है, ठीक। बाकी कटीले वन के में एक से ध्यान रखिएगा, कटीले वन का पत्तियां पड़ा है छोटा होता है, क्यों? ताकि इवेपोरेशन कम से कम हो सके, पानी कम से कम बाहर निकल सके, बस यही। शुष्क भाग में झाड़ियाँ झाड़ियाँ और कटीले पादप ज़्यादा पाए जाते हैं। बाकी इसमें और आपको जानने के लायक, हाँ बस ये खजूर उजूर तो खैर वहीं होता ही, ये नागफनी उसी इलाके में, यू यूफो यूफोरबिया और ये आपका अकासिया, ये सब ध्यान रखिए जो प्रजाति का नाम पादप का पूछा जा सकता है। बाकी पर्वतीय वन में देखिए यहाँ पे जानना क्या है, अगर स्टेटमेंट बेस्ड Question पूछेगा आपको पता है कि देखिए पर्वतीय क्षेत्र ऐसा ऊंचा बढ़ता ऐसे होता है। अब यहाँ देखिए पढ़ मैं पढ़ के सुनाता हूँ कि यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि पर्वतीय क्षेत्रों में तापमान की कमी और ऊंचाई के साथ साथ प्राकृतिक वनस्पति में अंतर दिखाई पड़ता है। जो वनस्पति में जिस प्रकार का अंतर हम उष्णकटिबंधीय प्रदेशों से टुंड्रा की ओर देखते हैं, उसी प्रकार का अंतर हमको पर्वतीय भाग में ऊंचाई के साथ देखने को मिलता है। हज़ार मीटर से लेकर दो हज़ार मीटर की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में आर्द्र शीतोष्ण मतलब ट्रॉपिकल जो है ना आपका कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। इनकी चौड़ी पत्ती वाले ओक और चेस्टनट जैसे वृक्षों की यहाँ प्रधानता होती है। अगर और ऊंचाई जाइएगा तो यहाँ शंकुधारी वन मिलना शुरू है, मतलब पंद्रह सौ से ऊंचाई के बाद, जैसे कि यहाँ नाम है क्या, पाइन, देवदार, सिल्वर रफ, स्प्रूस, सीडर नाम पाया जाता है। ये वन पड़ा है हिमालय की दक्षिणी ढाल में ये सब मिलता है, ठीक। तो अधिक ऊंचाई पर आपको पढ़ा है शीतोष्ण कटिबंध या घास के मैदान भी यहाँ दिखाई पड़ता है। छत्तीस सौ मीटर की ऊंचाई पर आपको शीतोष्ण कटिबंध वन और घास के मैदानों का स्थान अल्पाइन वनस्पति ले लेता है, अल्पाइन मिलेगा आपको यहाँ पे, ठीक ना। तो फिर देख लीजिएगा, ठीक है। इसमें पूछा कभी अधिक ऊंचाई पर आपको क्या मिलेगा, माफ, लिचन घास, टुंडरा वनस्पति मिलेगा, ओके। बाकी ये सब इसमें जो जानवर है तो सब नहीं पूछा है, नहीं भी पूछेगा। बाकी तो हाँ, इसमें ना मैनग्रोव वन में क्या होता है आपको पता है कि तटवर्ती हिस्सा में पाया जाता है जहाँ ज्वार भाटे आते हैं, ठीक ना। यहाँ मिट्टी और बालू इन पर इकट्ठा होते हैं। घने मैनग्रोव एक प्रकार की वनस्पति है जिसमें पौधे की जड़ें पानी में डूबी रहती है। गंगा, ब्रह्मपुत्रा, महानदी, गोदावरी सब यहाँ के डेल्टा भाग में आपको देखने को मिलता है। गंगा, ब्रह्मपुत्रा डेल्टा में सुंदरी वृक्ष मिलते हैं जिसमें मजबूत लकड़ी मिलता है। ये सब चीज़ें ध्यान रखिए। बाकी जो है ना, इस क्षेत्र में रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। Question भी इस बार शिक्षक भर्ती में ही पूछा है, रॉयल बंगाल टाइगर कहाँ पाया जाता है, ठीक ना, ये ध्यान रखिएगा। मतलब मैंग्रोव क्षेत्र में जो है चीज़ मिलता है। बाकी एशियाई शेर कहाँ पे, केवल कि गुजरात के गिर में पाया जाता है, ये फैक्ट आप याद रखेंगे। देन जो जितना भी वाइल्ड लाइफ है इसको देखिए क्रम लगाने आपसे यहाँ पूछेगा। यहाँ पे देखिए तीन तरह का चीज़ है, आपका नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, आपका पक्षी अभ्यारण्य है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। तो ट्रायंगल वाला आपका नेशनल पार्क है, तो नेशनल पार्क का मैं कुछ कुछ क्रम लगा दें। देखिए दाचीगाम यहाँ जम्मू कश्मीर, उत्तर से आप साउथ एक बार क्रम लगा दें, दाचीगाम, राजाजी, कार्बेट, दुधवा, केवला घना, रणथंभौर। फिर देखिए इसके देखिए दुधवा ऊपर है, आ, काजीरंगा मानस लगभग बराबर में है, ठीक है। तो किसी एक का नाम देगा, दोनों का नाम नहीं देगा, ठीक है ना। शिवपुरी हो गया, कान्हा, तदोबा, ठीक है ना, ये सब ध्यान रखें। बाकी यहाँ देखिए गिर का है, तो इसको एक बार एक बार माइंड में मैप कर लीजिए, मतलब एडजस्ट कर लीजिए। बाकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी, ठीक। अब देखिए कुछ माइग्रेट जो पक्षी जो आते हैं हमारे देश में, भारत के कुछ दलदली भाग प्रवासी पक्षियों के लिए बहुत ही फेमस है। जब शीत ऋतु में साइबेरियन सारस बहुत संख्या में यहाँ आते हैं। यह मनपसंद स्थान कच्छ का रण है, जिस स्थान पर मरुभूमि समुद्र से मिलती है। तो ये ध्यान रखिएगा, कच्छ का रण इन लोग के लिए ना बहुत ही फेमस जगह ये लोग आता है अपना ठंडे के समय में। एक Question एक बार शिक्षक एग्जाम में पूछा है कि आज़ादी के बाद पहला कौन सा पोर्ट या बंदरगाह बना, तो जो आज़ादी के बाद जो है ना पहला कच्छ में आपका कंडाला बंदरगाह बना था, ठीक ना। ऐसा देश बहन से कराची पहले पोर्ट था, क्योंकि कराची चला गया पाकिस्तान में, उसको हमने वहाँ पे अब चूँकि तो मेरा तो होता नहीं था, इसलिए हमने कौन सा बनाया, कंडाला बनाया, कहाँ, कच्छ के रण में, ये ध्यान रखिएगा। हो गया। उसकी कमी को पूरा करने तथा बम्बई पत्तन से होने वाले व्यापारिक दबाव को कम करने के लिए Question पूछ सकता है, ठीक ना। कंडाला का नाम दीनदयाल हो गया, ठीक ना। यह एक जो है ना ज्वारीय पत्तन है, इतना ध्यान रखिएगा। बाकी जो है ना बम्बई बड़ा पत्तन है, ये प्राकृतिक है, खुला है बम्बई वाला, ठीक, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, बम्बई पत्तन में अधिक चूंकि यहाँ जहाज लगना शुरू हो गया था, इसको कम करने के लिए बगल में जवाहरलाल नेहरू पत्तन को विकसित किया गया है, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक ना। आगे चलते हैं, लौह अयस्क के निर्यात के संदर्भ में मारमाओ गोवा पत्तन सबसे इम्पोर्टेंट। यहाँ पे देश का कुल निर्यात का आधा लौह निर्यात किया जाता है। कर्नाटक में स्थित न्यू मैंगलोर केंद्र मुख्य खानों से निकले लौह अयस्क का निर्यात करता है। तो बस देखिए ये सब लौह निर्यात वाले हैं। ओके, कोच्चि एक पत्तन है, यहाँ लैगून के मुहाने पर एक प्राकृतिक पोताफर है। तो ये सब कुछ कुछ फैक्ट आप ध्यान रखेंगे। बाकी जो है ना पूर्वी तट पर एक तूतीकोरन पत्तन है, कहाँ पे तूतीकोरन है, ये प्राकृतिक है, आप इतना ध्यान रखिएगा। बाकी जो है इसमें हाँ उड़ीसा में पारादीप है, ठीक ना, यहाँ से भी लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। कोलकाता एक जो है अंतःस्थलीय नदीय पत्तन है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप जो है इसमें जो चीज़ें मैं बताया पोर्ट के बारे में सब याद रखिएगा, पता नहीं क्या पूछेगा हमको भी नहीं पता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं कि अब देखिए इसमें जो है फिर देखिए ये थोड़ा सा ये ब्रह्मपुत्रा नदी के बारे में फिर से ये क्लास एलेवेंथ में मिल गया, मैं यहाँ पे इसको एडजस्ट कर दिया। देखिए ब्रह्मपुत्रा नदी से ऐसे करके जो बह रही है, ठीक ना, तो इसके बाएं तट पर जो है ना सहायक नदी कौन सा है, बूढ़ी दिहांग धनसिरी, ठीक ना। अब दाएं तट पे कौन नदी मिल रही है, सुबनसिरी, कामेंग, मानेस और संकोश। शिक्षक भर्ती एग्जाम में यही पूछा है कि दाएं से कौन नदी मिलती है, तो ये दोनों शायद ऑप्शन दिया था, एक ऑप्शन शायद ये दिया था, तो इसका यही हो जाएगा। तो देखिए ऐसे सब क्वेश्चन यहीं से बना के पूछ रहा है, ठीक ना। बाकी सुवर्णगिरी तो तिब्बत से निकलता है, ठीक। आगे चलते हैं इसमें, बाकी इसको सब मैं मैक्सिमम चीज़ बता ही दिया हूँ। हाँ अब देखिए जो, जो भी मिनरल्स है, खनिज जो होता है वो प्रायः कौन से चट्टान के ग्रुप में पाया जाता है, तो ये Question देखिए पूछा जा सकता है, क्लास टेंथ के NCERT में है। देखिए जो भी शैल या चट्टान खनिज हमको होता है वो तो आपको, आपको पता है इग्नियस रॉक्स और आपका मेटामॉर्फिक रॉक्स के चट्टान के दरारों में, क्रैक में, जोड़ भ्रंश में हमको मिलता है। पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा। दूसरा कहाँ पर प्राप्त होता है, अनेक खजा जो है ना हमको अवसादी चट्टानों के अनेक खनिज उसके परत में, लेयर में मिलता है, क्योंकि आपको पता है कि अवसादी जो चट्टान होता है वो परतदार होता है, ठीक ना, तो वहाँ हमको दिखाई पड़ता है। अगला खनिज के निर्माण की एक अन्य विधि जो है ना आपका चट्टानों का जब टूटना फूटना होता है उससे भी आपका बनता है। और एक चीज़ और है कि पहाड़ी के आधार और तली घाटी की रेत में जो कुछ जो जमाव के रूप में कुछ मिनरल्स पाए जाते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, इस निक्षेप को प्लेफर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ये पढ़ा है ऐसे खनिज होते हैं जो जल द्वारा ये ना मतलब कि फ्रैक्शन इसका घर्षित नहीं होता, इसमें सोना चांदी और प्लेटिनियम होता है। प्लेफर निक्षेप ध्यान रखिएगा पहाड़ी के आधार में, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, कुछ महासागर में भी पाया जाता है मिनरल्स, आपको तो ये पूछेगा तो आप इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं आपका, हाँ, कन्नड़ भाषा में कुदरे शब्द का अर्थ होता है घोड़ा। कर्नाटक के वेस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी घोड़े के मुख से निकली मिलती जुलती है। बैलाडीला की पहाड़ी बैल के डील से मिलती जुलती है। ये सब चीज़ें ध्यान रखिएगा, पूछा पूछा कि कुछ इन्फॉर्मेशन हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, हाँ ये देखिए जो इंडिया में कहाँ कहाँ आयरन का ओर है, ठीक ना, कहाँ कहाँ उसका माइनिंग सेंटर है, कहाँ मैगजीन है, फिर मैग्नीज है, कहाँ बॉक्साइट है, कहाँ माइका है, वो आपको यहाँ दिख रहा होगा। तो मैं कुछ कुछ चीज़ें सुना देता हूँ, क्योंकि शिक्षक भर्ती में यही एग्जाम में Question पूछा है। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, लौह अयस्क क्षेत्र ऐसा वाला है, ठीक ना, तो ये पूरा देखिए आपको ये पे ऐसा करके लौह अयस्क क्षेत्र दिखाई पड़ रहा होगा। अब आते हैं यहाँ पे लोहे के खाने, तो लोहे के खान देखिए लाल वाला है, तो मयूरभंज, केंद्रझूर, गोवा, दुर्ग, चंद्रपुर, वेलाडीला, फिर यहाँ रत्नागिरी, गोवा, फिर आपका वल्लारी, चित्रदुर्ग, केंद्रमुखी, चिकमगलूर, तिक तिमकुकु, ये सब क्या आपका लोहे का खान है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी लोहा कहाँ कहाँ से किस किस से आपको इम्पोर्ट सॉरी निर्यात किया जाता है, ये भी दिया हुआ है, देख रहे हैं यहाँ पर पारादीप, विशाखापत्तनम, ठीक ना, ये ध्यान, बाकी ये मैंगलोर। नेक्स्ट जो है आपका इसमें देखिए माइका का भी दिया, एक बार वीडियो पॉज करके जहाँ जहाँ माइका का वो है आपको उसको बार देख लीजिए। लेकिन हाँ मेनली इस बार लोहे का पूछ चुका है, तो लोहा चूँकि ज़्यादा एरिया में है तो वहाँ पे ज़्यादा पूछने का चांस मत है। हाँ बॉक्साइट नहीं पूछा लेकिन पूछा जा सकता है। देखिए यहाँ पर आपका ना कोरापुट है, यहाँ पे दिख रहा है, फिर यहाँ देखिए बिलासपुर है, यहाँ अमरकंटक में भी, कटनी में भी है, ठीक, इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, ये तो आपका हाँ ये जहाँ जहाँ कोयला का क्षेत्र है ये भी पूछा जाए तो ये तो पूरा देखिए कोयला वाला ही एरिया है। अब इसमें भी देखिए जो है ना आपका खान कहाँ कहाँ, देखिए ये तलचर उड़ीसा में है, ये देखिए रानीगंज आपका पश्चिम बंगाल में, झरिया है, बोकारो है, सिंगरौली है, कोरबा है, यहाँ सिंगरैनी है, नेवेली है तमिलनाडु में आपका, ठीक, इसमें ध्यान रखिएगा जगह का नाम। अब ये जो जितना भी आपका तेल क्षेत्र है, एक तो यहाँ देखिए डिगबोई है, नहरकटिया है, ठीक ना, ये असम सब में ना, ठीक ना, फिर यहाँ आपका बम्बई हाई है, तो ये सब आपका कौन सा हो गया, तेल क्षेत्र हो गया, तो ध्यान रखेंगे। ने हाँ ये जो ना एच वी जे पाइपलाइन है, ये देख रहे हैं यहाँ से ऐसे हाजिरा से लेके ये गुरुग्राम तक गया है, ठीक, और इधर जगदीशपुर तक भी गया है। नेक्स्ट चलते हैं, आपका, हाँ लिग्नाइट एक निम्न कोटि का जो है आपका कोयला होता है, ठीक है, मुलायम होने के साथ अधिक इसमें नमी भी होता है। लिग्नाइट का भंडार तमिलनाडु के नेवेली, ये एग्जाम में कई बार पूछ चुका है और इसका उपयोग हम लोग इसमें करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन में करते हैं। आगे चलते हैं, जो है ना उच्च श्रेणी के बिटुमिनस कोयले का प्रयोग जो है ना हम लोग धातु शोधन में करते हैं, खासकर कोई लोहे को गलाने में। एंथ्रासाइट सबसे अच्छे गुण वाला जो है ना कोयला होता है। इंडिया में कोयला देखिए दो तरह के शैल चट्टान चट्टान में पाया जाता है, एक तो गोंडवाना में, ठीक ना, ये ध्यान रखें, और दूसरा कहाँ टर्फरी। टर्फरी वाला ध्यान रखें मेघालय में, असम में, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड, ये चारों राज्य का नाम याद रखें। बाकी तो आपका गोंडवाना तो आपका ये दामोदर घाटी हो गया, झरिया, ये सब तो पता हो ही है। तो ये दामोदर घाटी में देखिए सबसे अधिक कोयला, ये कई बार Question एग्जाम में पूछ चुका है। बाकी यहाँ गोदावरी, महानदी, सोन, वर्धा नदी घाटियों में भी कोयले का जमाव है। ओके, ये ध्यान दामोदर घाटी में तो है ही, साथ ही साथ गोदावरी, महानदी, सोन, वर्धा, ये भी याद रखिएगा। ऑप्शन में अगर देगा दामोदर, गोदावरी, सब इसमें आंसर तब तो डी हो जाएगा, उपरोक्त में से सभी। यही सब छुपा रुस्तम Question होता है, लोग खाली दामोदर मार के आ जाता है और बाद में खोजता है एकदम तो सही करके बाद में गलत हो जाता है। नेक्स्ट चलें, चलते हैं अब भारत में एक तो मुंबई हाई, गुजरात, असम, ये तीन मेन आपका पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है। ओके, असम में सबसे पुराना जो है ना आपका भाई डिगबोई है, फिर यहाँ नहरकटिया है और मोरन हुजरी जन है असम का है। ओके, तो हो गया यहाँ पे। अब नेक्स्ट तो मैं तो बता ही दिया आपका थर्मल पावर। हाँ, ये जो है ना गोल्डन क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे, ये पता नहीं BPSC कई बार पूछ चुका, और इस बार भी जो शिक्षक भर्ती एग्जाम वहाँ भी ये Question पूछा है कि आपका जो ये जो क्वाड्रिलेटरल सुपर हाईवे जो बन रहा है, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराज जो बन रहा है, ये कौन कौन से शहर से गुजर रही है? दिल्ली, कलकत्ता, चेन्नई, दिल्ली। देखिए ऐसे करके आप अगर पूरे इंडिया का अगर मैप बनाइएगा तो तो इसमें ऐसे करके यहाँ देखिए, एक तो यहाँ दिल्ली हो गया, यहाँ बम्बई हो गया, ठीक ना, यहाँ चेन्नई है, यहाँ कलकत्ता है। देखिए फिर एक चतुर्भुज आपको बन रहा है, वही ये नाम है। तो इस चार शहर का आप नाम याद रखिएगा, ठीक। ये छः लेन का सड़क है, महाराज मार्ग है। इसमें दो जो आपका कॉरिडोर है, एक का नाम है नॉर्थ साउथ कॉरिडोर जो कि श्रीनगर से कहाँ कन्याकुमारी जोड़ता है, दूसरा कहाँ है पूरब से पश्चिम जो है ना आपको सिलचर असम से लेके पोरबंदर तक को जोड़ता है। यही Question पूछ दिया था, सिलचर और पोरबंदर, ठीक ना। ये, ये सब मेगा सिटी है और इसको बना कौन रहा है? आ, भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। यही Question पूछा है कि जो गोल्डन वाला जो रोड है कौन बना रहा है? आपका एन एच ए आई बना रहा है। ओके, देश में तीन पाइपलाइन का मेन जाल है, इसको याद रख लीजिए। पहला असम के ऊपरी हिस्सों में है, से गुवाहाटी, बरौनी और इलाहाबाद के रास्ते कानपुर तक आया है। एक ब्रांच बरौनी से जो है राजबंद होकर हल्दिया तक है, दूसरा आपका मौरी गांव से लेकर गुवाहाटी से सिलीगुड़ी तक है। ये देख, देख लीजिएगा, तीन है, ये याद रखिएगा, ठीक ना। गुजरात में फलाया से बीर, बीरमगांव, मथुरा, दिल्ली और सोनीपत के रास्ते पंजाब के जालंधर तक दूसरा है, ठीक। और जो एक तीसरा जो सब पहली सत्रह सौ किलोमीटर लंबी हाजीरा, विजयपुर और जगदीशपुर, ये एच वी जे अभी मैं दिखाया आपको, ये आपका गैस पाइपलाइन है जो मुंबई हाई और बसीन के क्षेत्र पश्चिमी और उत्तर भारत से इसको जोड़ता है। बस इतना ध्यान रखिएगा, सत्रह सौ किलोमीटर लंबा है, इसको बढ़ाकर अब अठारह इतना करने का और भी प्रयास है। अब हमारे देश में जो नेशनल वाटरवेज हो, जो राष्ट्रीय जलमार्ग की बात कर रहा हूँ, सिक्सटी फोर में Question पूछ चुका, पहला राष्ट्र मार्ग किस नदी पर है, तो हल्दिया से इलाहाबाद के मध्य जो गंगा पर जो है नेशनल हाईवे फर्स्ट है, इसका लंबाई इतना है, इसको नेशनल नेशनल वाटरवे पहला का है। दूसरा सदिया से धुबरी है ब्रह्मपुत्र नदी पर, इतना किलोमीटर है, ठीक ना, और इसको सेकंड का है। केरला में देखिए आपका तीसरा है पश्चिमी तटीय नल, कोट्टापुरम से कोल्लम के बीच में है, ठीक। बाकी चौथा काकीनाडा से लेकर पुडुचेरी तक है, बाकी और भी है लेकिन इसमें पहला दूसरा पूछा है तो आप इसको याद रखिएगा, ठीक। पांचवा जो है ना ये मताई नदी महानदी डेल्टा उड़ीसा के आसपास है, ठीक ना, इतना लंबा है और ये फाइव है। बाकी और भी बन रहा है जैसे मांडवी में, जुआरी में, तो आगे प्रोजेक्ट बढ़ ही रहा है, मतलब सौ से ज़्यादा है, ठीक ना। एक चीज़ यहाँ फैक्ट देखिए, देश का 95% व्यापार जो है ना समुद्र द्वारा होता है। एक ऑप्शन भी पूछ ऑप्शन दिया था क्या, 80%, 85%, 90%, 95। देखिए अब फैक्चुअल Question हो गया यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब जो पोर्ट में पढ़ाई दिया था लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिए, भारत का लगभग सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर लंबा समुद्री तट रेखा में, ठीक ना। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, इंडिया में अभी बारह नहीं बल्कि तेरह बड़े पोर्ट हो गया। ये तो सब चूँकि NCERT में डेटा जल्दी वो अपडेट लोग करते नहीं हैं, इसलिए जाना गलत हो गया। तो यहाँ पर तेरह याद है, हाँ दो सौ छोटे और जो मध्यम और छोटे वाले हैं, ओके। और ये प्रमुख पत्तन देश के 95% प्रतिशत विदेशी व्यापार का संचालन करते हैं। इसका मतलब पाँच परसेंट और भी लैंड के द्वारा होता है, ये ध्यान रखिएगा। अब क्लास जो एलेवेंथ का जो ज्योग्राफी है, फिजिकल ज्योग्राफी में, उसमें कुछ जो थ्योरेटिकल पार्ट है उसको मैं कुछ करने की कोशिश करता हूँ। देखिए पहला ओरिजिन ऑफ अर्थ की जहाँ तक बात है, इसमें कई तरह के मत हैं। इनमें सबसे पहला जो जो बहुत ही लोकप्रिय भी फेमस भी है, जर्मन फिलोसफर इमैनुअल कांट का है। सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में एक लाप्लेस ने इसका एक इसको सुधार करके बताया, जिसको निहारिका परिकल्पना, नेबुलर हाइपोथेसिस कहा गया। इस हाइपोथेसिस के अनुसार जो है ना आपका ग्रह, जो भी प्लानेट का निर्माण जो है ना धीमी गति से घूमते हुए पदार्थों के बादल से हुआ, जो कि सूर्य की अवस्था से संबंध है। बस ध्यान रखिए। बाकी 1950 में रूस के ऑटो श्मिट और जर्मनी के कार्ल वाइस्कर ने भी जो है ना नेबुलर हाइपोथेसिस में कुछ सुधार, तो ये स्टार्टिंग में निहारिका कॉन्सेप्ट को बेसिस बना के लोग जो है ना पृथ्वी की उत्पत्ति को समझाने का क्या किया, कोशिश किया। तो ध्यान रखिएगा, इनके विचार से सूर्य एक सौर निहारिका से घिरा हुआ था, जो मुख्यतः हाइड्रोजन, हीलियम, देखिए दो गैस का नाम याद रखिएगा, हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक ना, बाकी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए आधुनिक जो थ्योरी है ब्रह्मांड की उत्पत्ति का, उसमें सबसे बेस्ट आपका कौन सा है, बिग बैंग थ्योरी। इसको कहते हैं एक्सपेंडिंग यूनिवर्सल हाइपोथेसिस। 1920 ईस्वी में एडविन हम्बल ने दिया था, बस ये आप ध्यान रखिएगा। इनका वही कह रहा है कि जो है ना गुब्बारे का एक एग्जाम्पल लेके बताया कि दूरी जो है ना आकाशगंगा के बीच जो दूरी आपका क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, मतलब कि पूरा ब्रह्मांड जो है ना विस्तार है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, इनका जो है ना ऐसा कुछ था, एक, एक ही परमाणु से ऐसा पूरा ये विशाल बन रहा है। इन्होंने तीन बात कहा था, इसको थोड़ा देर, क्योंकि स्टेटमेंट बेस बना कर फिर पूछा जा सकता है। इन्होंने कहा आरंभ में जो है ना सभी पदार्थ जिसने से ब्रह्मांड बना हुआ है अति छोटा एक जो है ना समझिए कि स्फेयर या गोला था और एक ही स्थान पर स्थित था, जिसका आयतन बहुत ही कम, तापमान और घनत्व जो है ना अनंत था। ध्यान रखिएगा, तापमान घनत्व अनंत था लेकिन आयतन बहुत ही कम था, ये हो सकता है। बिग बैंग की प्रक्रिया में इस छोटे गोले में एक विस्फोट हुआ, ब्लास्ट हुआ। इस विस्फोट की प्रक्रिया से इसका विस्तार हुआ। वैज्ञानिकों का विश्वास है कि बिग बैंग की घटना आज से, ये डेट याद रखिएगा, thirteen point, thirteen point seven अरब साल पहले हुआ और आज भी विस्तार ये क्या है, जारी है। बिग बैंग से 3 लाख वर्षों के दौरान तापमान इतना केल्विन गिर गया और आज इसलिए जो है ना हम लोग रहने के लायक हो गए हैं। चलिए, तारों का निर्माण का अगर जहाँ तक बात किया जाए तो इसमें सिंपल सा ये है कि इसमें कॉन्सेप्ट यही कि जो स्टार जो, अ, जो तारे होते हैं, स्टार्टिंग में कहा गया जो यूनिवर्स में जो भी एनर्जी और पदार्थ का जो ना जो डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं था, अलग-अलग था और डेंसिटी में भी काफ़ी, अ, अंतर पाया गया। डेंसिटी में डिफरेंस होने की वजह से वहाँ जो ग्रेविटेशनल फोर्स काम किया उसमें भिन्नताएं आई और इसकी वजह से जो है ना पदार्थ एक हो गया और वही बाद में जाकर इकट्ठ इससे होने से क्या हुआ, आपका आकाश गंगा बना, ठीक ना। और आकाश गंगा जो है ना, एक आकाश गंगा असंख्य तारों का क्या होता है, समूह होता है। गैलेक्सी जो होता है वो मतलब ग्रुप ऑफ स्टार होता है, ठीक ना। आकाश गंगाओं का विस्तार इतना अधिक होता है कि इसकी दूरी हजारों वर्षों में लाइट ईयर मापी जाती है। एक अकेली आकाश गंगा का व्यास आठ हजार से आठ हजार से लेकर एक लाख पचास हजार वर्ष के लाइट ईयर के बीच हो सकता है। एक आकाश गंगा के निर्माण की शुरुआत हाइड्रोजन गैस से बने विशाल क्लाउड के मतलब कि मिलने से होता है, जिसे निहारिका कहते हैं। निहारिका नेबुला ही जो है ना आपका आकाश गंगा के निर्माण का जो है ना बोलते हैं नर्सरी कह सकते हैं। इस क्रम से इस बढ़ती हुई निहारिका में गैस के झुंड विकसित हुए, ये झुंड बढ़ते बढ़ते घने गैसीय पिंड बन गए, जिनसे तारों का क्या हुआ, निर्माण हुआ। ऐसा विश्वास है तारों का निर्माण आज से लगभग पाँच से लेकर छः अरब वर्ष हुआ। लाइट ईयर, वही आपको पता है कि लाइट जो ईयर है टाइम नहीं बल्कि डिस्टेंस का माप है। लाइट जो लाइट का जो, जो स्पीड होता है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड है। एक साल में लाइट जितनी दूरी तय करेगा वह एक प्रकाश ईयर होगा। यह लगभग इतना ही तो आप लोग पता ही होगा, कितना बार बताइएगा, कितना बार पढ़िएगा, बाकी इसको याद रख लीजिए, ठीक ना। नेक्स्ट अब देखिए जीवन की उत्पत्ति के बीच में थोड़ा सा मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, क्योंकि Question यहाँ से पूछा जा सकता है। जीवन की उत्पत्ति का सिंपल सा कॉन्सेप्ट यही है कि जब पृथ्वी की उत्पत्ति का जब लास्ट स्टेज था तो वहाँ पे थोड़ा सा लाइफ चीज़ें हुआ, तो आ, कई प्रोसेस हुआ, कोई जन्म लिया फिर मरा, ऐसे कई मतलब प्रोसेस होते हुए कई ग्रुप बनते बनते अंतिम में एक क्या हुआ कि एक ध्यान रखिएगा कि हमारे ग्रह पर जीवन के चिन्ह अलग अलग समय की चट्टानों में पाए जाने वाले जीवाश्म के रूप में है। 300 करोड़ साल पुरानी एक जो ना जियोलॉजिकल चट्टान में पाई गई एक माइक्रोस्कोपिक संरचना आज की शैवाल मतलब ब्लू ग्रीन एल्गी की संरचना से मिलती है, और यह कल्पना की जाती है कि इससे पहले समय में एक सिंपल संरचना वाली शैवाल ही रही होगी, और यह माना जाता है कि जीवन का आरंभ लगभग 380 करोड़ वर्ष पूर्व आरंभ होता है। ये खाली डेटा याद रखिएगा। एक कोशिकीय जीवाणु से आज के मनुष्य तक का जीवन विकास, चलिए सब कोई कोई इंपॉर्टेंट नहीं, ये 380 करोड़ वर्ष याद रखिएगा, ठीक ना। बाकी पृथ्वी का जो रेडियस है ये तो आपको पता होगा तीन सॉरी छः हज़ार तीन सौ सत्तर किलोमीटर, ये तो हर एक बुक में आपको मिल जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे पृथ्वी के अंदर का स्ट्रक्चर कैसा है, इसकी आंतरिक संरचना कैसी है, इसको जानने का मेरे पास एक तो डायरेक्ट सोर्स है, एक इनडायरेक्ट सोर्स है। तो डायरेक्ट सोर्स में जो प्रोजेक्ट काम कर रहा है इसमें एक है गहरे समुद्र में प्रभेदन, मतलब इसको बोलते हैं डीप ओशियन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट, और एक है इंटीग्रेटेड ओशियन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। आज तक सबसे गहरा जो ड्रिल जो है ना आर्कटिक महासागर में कोला क्षेत्र में 12 किलोमीटर की गहराई तक किया गया है। बस ये ध्यान रखिएगा, आर्कटिक ऑप्शन देगा किस महासागर में, आर्कटिक महासागर में, ठीक ना। बाकी विशेष कुछ पता नहीं चला, हाँ कुछ कुछ यहाँ से पता चल गया। अब यहाँ पे जो आते हैं जो इनडायरेक्ट जो कुछ सोर्स है जानने का पृथ्वी के अंदर की संरचना कैसी है, तो जब हम खुदाई करते हैं तो पृथ्वी के धरातल में गहराई बढ़ने के साथ साथ जिन्हें हम गहराई जाते हैं टेम्परेचर और प्रेशर दोनों में वृद्धि होता है। इतना ही नहीं, यह भी पता चलता है कि गहराई बढ़ने के साथ साथ पदार्थ का डेंसिटी भी बढ़ता है। तापमान, दबाव, घनत्व में इस परिवर्तन की दर को हम लोग एक आंक सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। पृथ्वी की कुल मोटाई को ध्यान में रखते हुए साइंटिस्टों ने अलग अलग गहराई पर पदार्थों के तापमान, दबाव और डेंसिटी के मान को एक अनुमानित किया है, ठीक ना। तो ये चीज़ ध्यान रखते तापमान, दाब और डेंसिटी ये सब आपका नीचे जाने पर बढ़ रहा है, ठीक ना। पृथ्वी के इंटरनल स्रोत को जानने का एक दूसरा इनडायरेक्ट सोर्स है आपका उल्का पिंड, जो कभी कभी धरती पर आती है। सिंपल आप ये ध्यान रखिएगा, उल्का पिंड, ठीक ना। तो ये उल्का वैसे ही पदार्थ से बने ठोस पिंड है जिनसे हमारा ग्रह बना हुआ है, पृथ्वी की चलिए हो गया, तो ये देख लीजिएगा। अब अप्रत्यक्ष स्रोतों में कुछ कुछ और है, ये जो पूछा जा सकता है, गुरुत्वाकर्षण, चुंबकीय क्षेत्र और भूकंप संबंधी क्रियाएं शामिल है, बस इतना ध्यान रखिएगा इनडायरेक्ट वाले सोर्स में, ठीक, तो हो जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ एग्जाम में पूछा है कि पृथ्वी का जो सरफेस है, यहाँ का जो अलग अलग अक्षांश पे जो गुरुत्वाकर्षण फोर्स का मान एक समान नहीं है। ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स ध्रुव पर, जो पोल पर सबसे ज़्यादा होता है और जो इक्वेटर पर सबसे कम होता है, तो पृथ्वी के सेंटर से दूरी के कारण जो है गुरुत्वाकर्षण बल ध्रुवों पर क्या होता है, अधिक, क्योंकि दूरी ज़्यादा है और भूमध्य रेखा पर कम होता है। ये जो ग्रेविटी का मान पदार्थ के द्रव्यमान के अनुसार बदलता रहता है, ये ध्यान रखिएगा। ग्रेविटी का जो मान है, पदार्थ का जो मास है उसके अकॉर्डिंग बढ़ता रहता है। तो पृथ्वी के भीतर पदार्थों का भी अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है ना, इसी भिन्न, इस भिन्नता को प्रभावित करता है, ये भी आप ध्यान रखिए। तो गुरुत्वाकर्षण से भी जो है ना हम पृथ्वी के इंटर मतलब अंतर क्या है वो पता कर सकते हैं। बाकी मैग्नेटिक जो आपका फोर्स के जरिए भी, उस मैग्नेटिक एरिया के जरिए भी और भूकंप से जो क्रिया होता है वो तो हम कर ही सकते हैं। अब मेनली आपका अर्थक्वेक से जानने की जरूरत है, ठीक है ना। देखिए जब भूकंप की बात आती है, देखिए इसमें भूकंप जो वेव होता है, जो भूकंपीय तरंग होती है, वो मेनली दो तरह का, ध्यान रखिए भूकंपीय तरंग मेनली दो तरह का होता है, ठीक ना। उसमें एक होता है भूगर्भिक, इसको हम लोग बोलते हैं बॉडी वेव, ठीक ना, और दूसरा होता है एक सरफेस वेव। तो जो भूगर्भिक जो वेव होता है का उद्गम सेंटर से ऊर्जा के मुक्त होने के दौरान होती है और पृथ्वी के इंटरनल भाग से होकर सभी दिशाओं में आगे बढ़ती है, इसलिए इन्हें जो है आपका बॉडी वेव या भूगर्भीय तरंगें कहा जाता है। बॉडी वेव और जो सरफेस वेव, सरफेस धरातलीय शैलों के मध्य क्रिया के कारण नई तरंग उत्पन्न होता है, जिसे धरातलीय तरंग कहते हैं, जिसमें एल आपका सॉरी क्या कहते हैं, एफ और एल आता है। ये तरंगें धरातल के साथ साथ चलती है। तरंगों का वेग अलग अलग डेंसिटी वाले पदार्थों से गुजरने पर परिवर्तित हो जाता है। अधिक डेंसिटी वाले पदार्थों में तरंगों का वेग सबसे ज़्यादा, पदार्थों के डेंसिटी में डिफरेंस के कारण जो है परावर्तन, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन होता है, इन जिससे इन तरंगों की दिशा भी क्या होती, बदलती है। तो आपका बॉडी वेव भी दो प्रकार की होती है। बॉडी वेव, फिर बॉडी वेव की बात हम कर रहे हैं, जिसमें पी और एस तरंग होता है। पी तरंग सबसे तीव्र गति से चलने तरंग है और धरातल पर सबसे पहले पहुंचती है, इसे प्राइमरी वेव भी कहते हैं। पी तरंगें ध्वनि तरंगें जैसी होती है, साउंड वेव जैसी होती है। ये गैस तरल ठोस तीनों में चल सकता है, मतलब गैस लिक्विड तीनों में। एस तरंगें धरातल पर कुछ समय के बाद पहुंचती है, ये सेकेंडरी वेव होती है। एफ तरंगों के विषय में एक महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि ये केवल ठोस के माध्यम से ही चलती है। एफ तरंगों की एक सबसे बड़ी विशेषता है, विशेषता है, ठीक ना, तो ध्यान रखिएगा। तो अब यहाँ पे ये है जो Question, अगर Question ये पूछेगा, देखिए अगर सिर्फ पूछेगा भूकंपीय तरंग, ठीक ना, वो तो पी एस एल हो जाएगा। लेकिन अगर पूछेगा सिर्फ भूगर्भीय तरंग जो है ना, NCERT के अकॉर्डिंग ये दो है, ठीक ना, भूकंपीय तरंग तीन पी एस एल और भूगर्भीय तरंग आपका पी एस है। हाँ, धरातलीय तरंग तब वही आपका एल हो जाता है, तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। बाकी इसमें जो है आपका, हाँ, तो इंटरनल स्ट्रक्चर में कुछ और चीज़ें जो आपको जाननी चाहिए, जो देखिए आपको पता है कि क्रस्ट जो भूपर्पटी है, भूपर्पटी की जो मोटाई थिकनेस है जो कॉन्टिनेंट महाद्वीप और ओशियन के नीचे अलग अलग है। तो महासागर ओशियन में क्रस्ट की मोटाई महाद्वीपों की तुलना में कम है, ऑब्वियसली बात कम होगा। ओशियन के नीचे इसकी औसतन मोटाई पाँच किलो, एकदम याद रखिए पाँच किलोमीटर, और कॉन्टिनेंट के नीचे तीस किलोमीटर है। मैं फिर बहुत जोर दे के बोल रहा हूँ, याद कर लीजिए, क्योंकि जब वायुमंडल में क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई पूछ सकता है, ये तो Question पूछ ही सकता है, पाँच किलोमीटर तीस किलोमीटर, आप ध्यान रखिएगा। मुख्य पर्वतीय श्रृंखलाओं के क्षेत्र में मोटाई और भी, जैसे हिमालय पर्वत से मोटाई महाद्वीप का और भी ज़्यादा हो जाता है। हिमालय पर्वत देखिए ना, लिखा है सत्तर किलोमीटर है, तो ये भी आप फैक्ट आप याद रखेंगे। देखिए मेंटल जो है ना, भू जो है ना पर्पटी के नीचे मेंटल होता है। यह मोहो डिसकंटिन्यूटी से आरंभ होकर उनतीस सौ किलोमीटर की गहराई तक पाया जाता है। मेंटल का ऊपरी भाग एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। एस्थेनो शब्द का मतलब होता है दुर्बल है। इसका विस्तार चार सौ किलोमीटर आंका गया। ज्वालामुखी उद्गार के समय जो लावा धरातल पर पहुंचता है वह मुख्य स्रोत यहीं से निकलता है, एस्थेनोस्फीयर से। क्रस्ट और मेंटल के ऊपरी भाग मिलकर ही आपका लिथोस्फीयर बनाता है। ध्यान रखिएगा, लिथोस्फीयर कौन, लिथोस्फीयर का कौन सा हिस्सा है? क्रस्ट, मेंटल का ऊपरी हिस्सा कि निचली हिस्सा नहीं, मेंटल का ऊपरी हिस्सा। इसकी मोटाई इतना याद रखिएगा, निचले मेंटल का विस्तार दुर्बलता मंडल के समाप्त होने के बाद तक है, और ये कैसा है, ठोस अवस्था में है। ठीक, क्रोड की जहाँ तक बात है तो क्रोड में आपको क्या याद रखना है, क्रोड जो है ना, क्रोड और मेंटल की सीमा उनतीस सौ किलोमीटर की गहराई पर, बाह्य क्रोड लिक्विड में है और इंटरनल क्रोड जो है ना आपका ठोस में है। क्रोड भारी पदार्थों निकेल और फेरस से बना है, जिसको नीफे भी कहते हैं। शॉर्ट में क्या, निकेल और फेरस, फेरम लोहा, ध्यान रखिएगा, निकेल और फेरम मतलब नी, नीफे इसको शॉर्ट में कहा गया। बाकी जो ज्वालामुखी जो प्रक्रिया होती है उसमें जो कुछ आ, कई तरह की संरचनाएं बनती है, उसको खाली मैं नाम बोल देता हूँ। देखिए, एक तो है बेथोलिथ, ठीक ना, दूसरा है लेकोलिथ, एक और आपका है लेपोलिथ, फेकोलिथ, सील है, और एक आपका कौन सा है, डाइक है। तो बाकी इसका डिटेल अगर पढ़ना तो इसको वीडियो पॉज करके और पढ़ ले, लेकिन हाँ जो एग्जाम में जो पूछने वाला चीज़ है, एक सिंपल आप ध्यान रखिएगा, जो आपका ये डाइक जो है, जब लावा का प्रवाह जो क्रैक में धरातल के लगभग समकोण पर होता है और इसी अवस्था में ठंडा हो जाए, एक दीवार की भांति खड़ा हो जाता है, इसको डाइक कहते हैं। ओके, ये ध्यान रखिएगा। आ, ठीक, बाकी ये लेपोलिथ फेकोलिथ जला मतलब कि ज्वालामुखी की संरचना है अंदर वाला। तो आपका जो ये सील है, ये आपका ध्यान रखिएगा, ये आपका हॉरिजॉन्टल शेप का है और डाइक आपका थोड़ा सा परपेंडिकुलर होता है, बस यही ध्यान रखना है दोनों अंतर में। नेक्स्ट चलते हैं, हाँ अगला जो है, अब जो कुछ कुछ और थ्योरी पढ़ लेते हैं। जर्मन के जो मौसमविद अल्फ्रेड वेगनर जी ने दिया था आपका कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत 1912 में, डेट याद रखिएगा। यह सिद्धांत महाद्वीप, कॉन्टिनेंट और ओशियन के वितरण से संबंधित था। इस सिद्धांत का एक बेसिक कॉन्सेप्ट यह था कि जितने भी कॉन्टिनेंट हैं एक अकेले भूखंड में आज से कई साल पहले जुड़े हुए थे। वेगनर के अनुसार आज के सभी कॉन्टिनेंट एक ही लैंड से जुड़ा हुआ था जिसका और एक महासागर से घिरा हुआ था, जिस उस महाद्वीप का नाम पेंजिया था, और पेंजिया का मतलब पृथ्वी होता है, और विशाल को पानी को क्या कहा गया, पेंथालासा, इनका जल ही जल होता है। वेगनर महोदय के अनुसार लगभग 20 करोड़ वर्ष पहले इस महाद्वीप पेंजिया का क्या हुआ, विभाजन। समझ देखिए, ये पूरा उन्होंने कहा कि भाई ये पेंजिया है और इसके चारों ओर क्या था, पानी पेंथलासा था। 20 करोड़ साल पहले क्या हुआ, इस पेंजिया में हुआ विभाजन, एक बना नॉर्थ वाला, एक बना साउथ वाला। पेंजिया पहले दो महाद्वीप पिंड, एक को कहा गया लॉरेशिया, एक को कहा गया गोंडवाना लैंड। तो साउथ साउथ नॉर्थ वाले को लॉरेशिया कहा गया और साउथ वाले को गोंडवाना कहा गया। इंडिया गोंडवाना का ही जो हिस्सा है जो कि प्रायद्वीपीय पठार है, ठीक। उत्तरी दक्षिण बता दिया। बाद में लॉरेशिया गोंडवाना धीरे धीरे अनेक हिस्सों में बट गया, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो जैसे कि ये पेंजिया है, तो इधर आपका नॉर्थ अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, आपका एशिया का हिस्सा हो गया, इधर आपका साउथ अमेरिका हो गया, अफ्रीका हो गया, इंडिया का हिस्सा या ऑस्ट्रेलिया, ये सब किसका, गोंडवाना लैंड का हिस्सा है, ठीक। अब वेगनर महोदय ने इस सिद्धांत के तो करने के लिए अपना कुछ इन्होंने दिया, साक्ष्य दिया, एविडेंस दिया। इसी में एक ध्यान रखिए, टिलाइट नाम का इनका एविडेंस है। टिलाइट वो अवसादी जो चट्टान है जो हिमानी ग्लेशियर निक्षेप से निर्मित होता है। भारत में पाए जाने वाले गोंडवाना श्रेणी के तलहटों में दक्षिणी गोलार्ध के छह अलग अलग स्तरखंड मिलते हैं। गोंडवाना श्रेणी के आधार तल में ऐसे टिलाइट अभी हमारे देश में पाए जाते हैं, जहाँ पे आपका ना कुछ ग्लेशियर है। इसी क्रम में जैसे कि अफ्रीका में भी, फॉकलैंड में भी, मेडागास्कर में भी, अंटार्कटिक में भी, ऑस्ट्रेलिया में यही निक्षेप मिलता है। इसलिए कहा जाता है कि ये सारा जो ये सब जो जैसे कि यहाँ आपका क्या कहते हैं इधर।
ऑस्ट्रेलिया है, इंडिया है, या जो इधर अंटार्कटिक है, मेगाडास्कर, ये सब कहीं ना कहीं एक जगह आपस में पहले कभी ना कभी एक रहा होगा, बस ये ध्यान रखिएगा। एक नया कन्वेंशनल करंट थ्योरी दिया गया है, खाली इनका नाम याद रखिएगा, 1930 में आर्थर होम्स महोदय ने दिया था। संवहनीय धारा, ये धाराएं रेडियो एक्टिव तत्वों से उत्पन्न ताप भिन्नता से मेंटल भाग में उत्पन्न होती है। सिंपल यहाँ समझिए, जैसे कि मान लीजिए एक क्रस्ट है, ठीक ना, नीचे यहाँ मेंटल है, तो यहाँ पे इस तरह का जो है ना ऐसे करंट निकलता है, ठीक ना, और यहाँ टकरा के इस पृथ्वी को ना, मतलब इस क्रस्ट को ना दो भाग में क्या करती है, बांटती, फिर यहाँ से निकलता है ऐसे बट जाती है, ठीक ना। तो ये आर्थर होम्स जी का संवहनीय धारा, बाकी इसमें डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं, एक और हैरी हे, हेस महोदय का 1961 में कॉन्सेप्ट आया था, इनको कहा गया सी फ्लोर स्प्रेडिंग। इन्होंने कहा कि जो समुद्र का जो समुद्र का जो तलहटी वो ना फैल रहा है, क्या फैल रहा है, तो इनको इन किसने दिया था, हे, हैरी हेस महोदय ने, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आपका सी फ्लोर मतलब सिंपल सी मतलब है कि जैसे मान लीजिए क्रस्ट है, ठीक ना, नीचे से अगर मान लीजिए कोई करंट आ रहा है, यहाँ टकरा रहा है, इसको ये फैला रहा है, ठीक ना, ये यहाँ कटक बन रहा है, इनको सी फ्लोर कहा गया था, ठीक ना। तो वही कहा गया महासागर कटकों के शीर्ष पर लगातार ज्वालामुखी निकलने से जो है ना इसका विस्तार हो रहा है, बस ये ध्यान रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, हाँ प्लेट टेक्टोनिक सबसे ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया, इसको दिया किसने था, कई लोगों ने मिलके उन्नीस सौ सड़सठ में मैकेंजी, पार्कर, मॉर्गन ने स्वतंत्र रूप से बीच इन इन लोगों ने सबने अलग अलग थ्योरी दिया था, इन सबको इकट्ठा किया गया और तब आपका प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है इनको कहा गया, ठीक ना। तो प्लेट टेक्टोनिक, तो अब यहाँ प्लेट टेक्टोनिक में ध्यान रखिएगा, इसमें कहा गया है कि जो पूरा जो आपका जो महाद्वीप या महासागर छोटे छोटे प्लेटों से मिलके बना हुआ है, ठीक ना। और ये प्लेट महाद्वीपीय प्लेट है और कौन सा प्लेट है, महासागरीय प्लेट है। और जो भी प्लेट है ये कोई इसका सेम शेप नहीं है, ठीक ना। और यहाँ कहा गया स्थल मंडल में जो परपट्टी और ऊपरी मेंटल को जिसकी मोटाई पाँच से लेकर सौ किलोमीटर और महाद्वीपीय भागों में लगभग दो सौ किलोमीटर है। एक प्लेट महाद्वीपीय कॉन्टिनेंटल भी हो सकता है और आपका ओशनिक प्लेट भी हो सकता है, इस थ्योरी में कहा गया। अब यहाँ पे जो कुछ कुछ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से Question पूछेगा, कुछ बड़े प्लेट है, कुछ छोटे प्लेट है। आप इसका लोकेशन देखिए, देखिए अफ्रीकन प्लेट, यूरेशियाई प्लेट, नॉर्थ अमेरिकी प्लेट, यूरेशियाई प्लेट यहाँ पे है, अमेरिकी, दक्षिण अमेरिकी प्लेट, ये सब बड़े बड़े प्लेट है, ओके। देखिए कुछ छोटे प्लेट, यहाँ Nazca plate, Cocos plate, okay. फिर आपका जो है ना यहाँ पे फिलिपिन फिलीपीन प्लेट, ये कोरियन प्लेट, ये सब छोटे छोटे प्लेट है। ये जॉन डी क्यूटा प्लेट। अब यहाँ Question पूछता है कौन सा प्लेट कहाँ है, तो ये क्लास इलेवेंथ के NCERT में काफ़ी अच्छे से दिया। देखिए प्रमुख बड़े प्लेट अंटार्कटिक प्लेट जिसमें ये है उत्तरी अमेरिकी प्लेट देख सकते हैं, दक्षिणी अमेरिकी प्लेट, ये सब तो आपको याद ही होगा। प्रशांत महासागर प्लेट, इंडो आफ्रिकन प्लेट, अफ्रीकी प्लेट आपका। अब छोटे प्लेट याद रखिए, देखिए कोकोस, यह जो है ना प्लेट मध्यवर्ती अमेरिका और प्रशांत के बीच में, ये ध्यान रखिए, लोकेशन याद रखिएगा। नजका BPSC पूछ चुका है, यह दक्षिणी अमेरिका और प्रशांत महासागर के बीच में। अरेबियन का इसमें पूरा अरब प्रायद्वीप शामिल है, ठीक। फिलिपियन प्लेट यह एशिया महाद्वीप और प्रशांत महासागर के बीच में। कोरोलिन कहाँ, यह न्यू गिनी के उत्तर में फिलिपियन और इंडियन प्लेट के बीच में। फ्यूजी कहाँ, यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तर। तो कहाँ लोकेशन छोटका प्लेट का है ना, छोटा तो बड़ा तो सबको याद रहता है, ठीक ना। चलिए अब यहाँ पे इंडिया कैसे बना है इसमें कुछ कुछ देख लीजिए। देखिए इंडिया जो है, देखिए सिंपल कॉन्सेप्ट यही है, अगर इसको पूरे मैप को बनाया जाए, जो आपका पेंजिया था, तो पेंजिया जब दो पार्ट में टूटा, यहाँ पे एक तेथिस नाम का सागर बना, तो यहाँ लिखा हुआ है भारत पहले एक जना आइलैंड या द्वीप था जो ऑस्ट्रेलिया तट से थोड़ा सा दूर महासागर में स्थित था, मतलब यहाँ पर आप आज आपका मेडागास्कर देख रहे हैं। लगभग 22.5 करोड़ वर्ष पहले टेथिस सागर इस एशिया महाद्वीप से इसको अलग करता था। ऐसा माना जाता है कि लगभग 20 करोड़ वर्ष पहले जब पेंजिया टूटा, ये पेंजिया जब दो पार्ट में टूटा तो भारत ने उत्तर की दिशा में अपना खिसकना शुरू किया इधर की ओर, ठीक ना। और लगभग 4 से लेकर 5 करोड़ वर्ष पहले भारत एशिया से टकराया था, जिसके बाद ही आपका क्या बना, हिमालय पर्वत बना। इतना ध्यान रखना चाहिए, बाकी तो ज़्यादा ईयर भी याद नहीं रखना है तो और पागल हो जाइएगा, ठीक है ना। अब जब नदी जब निकलती है जब अपने ओरिजिन से, तो वो कई अवस्था से निकलती है। पहला अवस्था को बोलते हैं यूथ अवस्था, युवावस्था। और इस युवावस्था में जो है ना, ये अवस्था नदियाँ बहुत क्या होता है, भी आकार की घाटी बनाती है, ठीक ना। मैदानी भाग लगभग अब्सेंट होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक ना। तो यहाँ पे नदी मेनली आपका भी शेप, गॉर्ज, जलप्रपात ये सब बनाती है, कहाँ, युवावस्था में, ये ध्यान रखिएगा। अगला जब युवावस्था के बाद आता है मेच्योर एज जब आता है तो प्रौढ़ावस्था, इसमें क्या होता है, इस नदियाँ, इसमें जल की मात्रा देखिए पहले वाला फिर नद पानी की मात्रा कम होती है, लेकिन इस वाले में पानी की मात्रा चूंकि एरिया बढ़ गया होता है, पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाता है और इसमें कई सहायक नदी भी आके मिल जाती है। नदी भी आकार की घाटी होती है लेकिन गहरी हो जाती है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक ना। यहाँ पे जलप्रपात और छिपकलियाँ बिल्कुल ही समाप्त हो जाती है। अंतिम है ओल्ड एज, जहाँ आपका क्या बनेगा, डेल्टा सॉरी नदी विसर्प करेगी, तटबंध बनेगा, गोखुड़ सब बनेगा और अंतिम जाके नदी जो है ना समुद्र में विलीन हो जाती है। तो वही यहाँ ध्यान रखिएगा कि जो भी आकार की घाटी बनेगा पहले, फिर गॉर्ज, फिर कैनियन। तो गॉर्ज एक सकरी गहरी घाटी है जिसके दोनों वो ना एकदम तीव्र ढाल, जैसे तीव्र ढाल है ये, ठीक है, गॉर्ज, ठीक ना। एक कैनियन का किनारा भी खड़ी ढाल वाले होता और यह भी गॉर्ज की भांति ही गहरी होती है। गॉर्ज की चौड़ाई जो होता है, चौड़ाई इसके तल, यहाँ जो तल है और इसके ऊपरी भाग में लगभग एक समान होती है। इसके बाद कैनियन तल की अपेक्षा ऊपरी भाग ऐसे अधिक ऐसे ऐसे चौड़ा हो जाता है ऊपरी भाग, ठीक ना। ये दोनों अंतर है कि गॉर्ज और कैनियन में। बाकी जो है ना, हाँ इसमें एक और कुछ कुछ चीज़ें देखिए, जहाँ पे चूना पत्थर होता है, चूने पत्थर जब वहाँ जब जहाँ ग्राउंड वाटर जब होगा वह कास्ट स्थलाकृति बन जाता है। तो किसी चूना पत्थर या डोलोमाइट चट्टान के क्षेत्र में जो ग्राउंड वाटर द्वारा कुछ प्रक्रिया करके निक्षेप से जो है ना कुछ स्थारूप बनता है, जिसको कास्ट स्थलाकृति, कास्ट टोपोग्राफी कहते हैं। ये एड्रियाटिक सागर के साथ ये बाल्कन कास्ट के एरिया में पाया जाता है। बस ये ध्यान रखिए, कास्ट स्थलाकृति पूछ चुका, चूना पत्थर और जो जल जो अंदर का जो ग्राउंड वाटर है उससे बनता है। अब कास्ट स्थलाकृति में कई तरह की अलग अलग संरचनाएं होती है अंदर और बाहर। तो मैं कुछ कुछ नाम बता दूं, ध्यान से सुन लीजिए। जैसे कि एक है विलय रंध्र, धोल रंध्र, निपाती रंध्र, स्टेग्लेमाइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नीचे होता है, ठीक ना। फिर आपका स्टेगलेक्ट स्टेलेक्टाइट होता है, ये कहाँ ऊपर है और बीच में तो गुफा होता है। फिर देखिए ये पिलर या स्तंभ है, ये पूछा है, ये ये नीचे होता है और ये ऊपर होता है, ठीक। बाकी इसमें धोल रंध्र है, ये सब आपको उतना याद रखने की जरूरत नहीं। अब आइए कुछ एटमॉस्फेयर के बाद देखिए, क्षोभ मंडल वायुमंडल का सबसे निचला लेयर है, इसकी औस ऊंचाई लगभग तेरह किलोमीटर, यही पूछा था इस बार। ध्रुव के निकट आठ है और विषुवत पर अठारह है। क्षोभ मंडल के ऊंचाई विषुवत पर सबसे अधिक होता है, चलिए क्योंकि हवा जो जब ऊपर जाती है इसलिए ऐसा हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, फरक फरक जो प्रक्रिया है, धूल कण जलवाष्प सब यहाँ मौजूद होता है और यहाँ परिवर्तन ज़्यादा होता है और वर्षा भी यहीं आपकी होती है, ठीक ना। इस लेयर में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री तापमान घट जाता है। क्षोभ और समताप को अलग करने वाले को क्षोभ सीमा कहते हैं। विषुवत वृत्त के ऊपर क्षोभ सीमा हवा का तापमान माइनस अस्सी और ध्रुव पर इतना ही सब नहीं पूछेगा। चलिए नेक्स्ट जो, हाँ समताप मंडल में कोई टेम्परेचर में परिवर्तन नहीं होता, इसलिए यहाँ फरा एरोप्लेन सब यहीं पे चलता है क्योंकि एकदम स्थिर होता है। बाकी इसमें जो है ना आपका और कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं आपका, हाँ देखिए एल्बिडो क्या होता है, सो देखिए जो भी सौर विकिरण आती है, जैसे कि मतलब हंड्रेड परसेंट आया सौर विकिरण पृथ्वी पर, ठीक ना, उसका जो भाग लौट जाता है उसको हम बोलते हैं एल्बिडो। जैसे पैंतीस परसेंट भाग लौटता है उसको हम क्या बोलेंगे, एल्बिडो। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बाकी एक फोर्स होता है कोरियोलिस फोर्स, पृथ्वी के घूर्णन द्वारा लगने वाले बल को हम क्या बोलते हैं, कोरियोलिस फोर्स बोलते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक ना। और इसमें बाकी तो चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ इसका किसने दिया था, फ्रांस के वैज्ञानिक का नाम ही था इनका, ठीक ना, इन्होंने ही ये चीज़ दिया था। तो इनका जो ध्रुवों पर सर्वाधिक मान होता है और ये ना विषुवत वृत्त में लगभग जीरो होता है इस बल का मान, बस ये ध्यान रखें। चक्रवात जो साइक्लोन जो होता है उसका देखिए कई बार पूछ देता है। देखिए साइक्लोन जो होता है, जब साइक्लोन केंद्र में, देखिए जब साइक्लोन होगा तो उसका जो सेंटर में लो प्रेशर होता है, सेंटर में क्या होता है, लो प्रेशर होता है, ध्यान रखिएगा। तो अब जब इसका जो पवन की दिशा जब उत्तरी, जैसे मान लीजिए कि ये पूरा पृथ्वी है, अगर उत्तरी गोलार्ध में अगर साइक्लोन आया है ना, तो पवन की दिशा घड़ी की सुई के विपरीत होगा, मतलब कि ऐसा होगा, ठीक ना, ऐसे चलता है। इंडिया में जब फ़ायदा ऐसे घूमेगा। दक्षिण क्या होगा, एक घड़ी घड़ी के सुई के अनुरूप होगा। बस साइक्लोन याद रखिएगा, एंटी साइक्लोन आपको अपने आप याद हो जाएगा। बाकी एक कॉन्सेप्ट है आईटीसीजेड का, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन। ये सिंपल क्या है, अगर ये पूरा पृथ्वी है, ये भूमध्य रेखा है, यहाँ जो दो पवनें आके जो मिलती है, यहीं पे आपका क्या बनता है, आईटीसीजेड बनता है। जब इंडिया में जब मानसून आता है, यही आईटीसीजेड खिसक के नॉर्थ मैदान में आ जाता है, लो प्रेशर बनता है, जिससे बारिश तेज होती है, ठीक ना। तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो है, हाँ, एयर मास क्या होता है, किसी समांगी क्षेत्र में पर्याप्त लंबे समय तक जो है ना एक तरह का जो, जो एटमॉस्फेयर का जो गुण होता है उसको हम एयर मास कहते हैं, ठीक ना, बड़े एरिया में, ये बात ध्यान रखिएगा। बाकी जो है एक होता है फ्रंट, दो अलग अलग एयर मास, एक ठंडी आ गया एक गर्म आ गया, इसको हम बोलेंगे वाताग्र बन गया, ठीक ना, ध्यान रखिएगा वाताग्र। शीतोष्ण जो चक्रवात होता है ना वो वाताग्र से ही बनता है, लेकिन जो उष्ण कटिबंध है वो, वो आपका वाताग्र से नहीं बनता है। देखिए एक ठंडी है एक गर्म है, दोनों मिलेगा तो यहाँ चक्र बनेगा, तो यहीं से आपको शीतोष्ण चक्रवात यहीं से क्रिएट होता है, ठीक ना, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, हाँ वही उष्ण कटिबंधीय चक्रवात में आपको बता ही दिया। इसमें Question ये सिंपल पूछता है, हिंद महासागर में चक्रवात कहा जाता है, अटलांटिक में हरिकेन के नाम से, पश्चिमी प्रशांत दक्षिण सागर में टाइफून, पश्चिमी अफ्रीका में विली विली के नाम से जाना जाता है। उष्ण कटिबंध चक्र चक्रवात किस कंडीशन में आएगा? पहली बात तो समुद्र का लेयर का तापमान सही सत्ताईस डिग्री सेल्सियस से अधिक होना चाहिए, कोरियोलिस फोर्स होना चाहिए, ऊर्ध्वाधर पवन की गति में अंतर कम होना चाहिए, कमजोर निम्न दाब क्षेत्र होना चाहिए, ठीक ना, और समुद्री तल का जो ऊपर की ओर जो है ना, जो है ना आपका अभिसरण होना चाहिए। ये सब कंडीशन है जब आपका चक्रवात आता है, ध्यान रखिएगा। बाकी तड़ित झंझावात टेरनेडो कई बार पूछ चुका है। देखिए चक्रवात का जब अगला रूप बहुत ही जब खतरनाक हो जाए स्थानीय तूफान, उसको तड़ित झंझावात टेरनेडो कहते हैं। ये अल्प समय के लिए रहते हैं, Question यूपीएससी पूछ चुका है। ये छोटे समय के लिए होते हैं, अपेक्षाकृत कम एरिया में। चक्रवात तो बहुत बड़े एरिया में फैला होता है, परंतु ये बहुत ही आक्रमणकारी होते हैं। तड़ित झंझा जो होता है, इस थंडर स्टॉर्म जो होता है, उष्ण आठ दिनों में प्रबल संवहनीय के कारण उत्पन्न होते हैं। तड़ित झंझा एक पूर्ण विकसित कपासी बरसी मेघ है जो कि बहुत ही लो नीचे होता है और अधिक गरज और बिजली उत्पन्न होता है। ये सब ध्यान रखिएगा, ठीक ना। बाकी तो इसमें चीज़ें, हाँ, तो ये आपका सिंपल आपका इसमें हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, हाँ, अब कोपेन का जलवायु वर्गीकरण जो है ना का, काफ़ी बार BPSC Question पूछा है, ठीक ना, इसको मैं बताने की कोशिश करता हूँ।
देखिए BPSC भी Question 68 में पूछा, देखिए ये जो देखिए सी डब्ल्यू जो जी है ये शुष्क शीत वाला मानसून है। तो ये देखिए इनका जब लाइन देखिएगा, ये वाला लाइन दिख रहा है, ये ऐसे करके, ये देखिए ये लाइन ऐसे गया है और ये ऐसे ऐसे है। तो आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा होगा ये बिहार तो सी डब्ल्यू जे में ही आ गया। हाँ अलग बात है कि मैं अलग से ना नॉर्थ और साउथ का एक अलग वीडियो बनाऊंगा बिहार, लेकिन पूरे अगर और बिहार की बात किया है ना आपको सी डब्ल्यू जे माना। बाकी यहाँ देखिए ध्रुवीय है, ठीक है ना। फिर इस इलाके में देखिए सवाना वाला हिस्सा है, ए डब्ल्यू कहा जाता है इसको शॉर्ट में। फिर B H B S H W इधर स्टेपी वाला है। फिर देखिए ये लघु शुष्क ऋतु वाला है, फिर इधर ग्रीष्म ऋतु वाला, ये सब नाम इनका वर्गीकरण। लेकिन हाँ बिहार से पूछा आप वही ध्यान रखें। देखिए इन्होंने जो कोपेन महोदय ने जो क्लाइमेट को जो बांटा है ना जोन में, छोटे मतलब कि कैपिटल और स्मॉल लेटर के आधार पे बांटा। जैसे कि ए जो कहा है उन्होंने उष्ण कटिबंध है जहाँ ज़्यादा गर्मी, मतलब कि सभी महीने का औसत तापमान 18 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहेगा। बी जहाँ ड्राई क्लाइमेट है, बर्फन की तुलना, बर्फा की तुलना में जो बाष्पीकरण ज़्यादा होगा। कोफ्न जो है सी कहा गया है, सर्वाधिक ठंडे महीने का औसत तापमान जो है ना 3 डिग्री सेल्सियस से अधिक, लेकिन किंतु 18 डिग्री सेल्सियस के से कम रहेगा। डी को इन्होंने कहा है शीतल हिम वाला, देखना यहाँ पे ई को पूरा शीतल और एच को इन्होंने उच्च भूमि में कहा। तो ये ना पहले इन्होंने कैपिटल लिया बांटा, तब फिर स्मॉल से करके कंबाइन करके इसे देखिए, देखिए पहला ये क्या है ए वाला समूह है, इसमें भी देखिए क्या है ए एफ है, ए एम है, ए डब्ल्यू है। तो ए एफ मतलब यहाँ कोई भी शुष्क ऋतु नहीं है, ठीक ना, वर्षा है मतलब ये पूरा बारिश का वाला है। ये देखिए ए एम वाला मानसून वाला है, ठीक ना, यहाँ मानसून होगा, ठीक ना, और अगर शुष्क जो ड्राई बहुत छोटा होगा। और फिर देखिए उष्ण आर्द्र शुष्क ये ए डब्ल्यू वाला, यहाँ जाड़े की शुष्क ऋतु, ऐसे करके उन्होंने बांटा है। बी पूरा पूरा ड्राई क्लाइमेट है, उसमें देखिए स्टेपी मरुस्थल स्टेपी से बांटा है, बी वाला ग्रुप है ये। फिर सी वाला ग्रुप बांटा है सी एफ ए ऐसे करके, फिर डी वाला है, और अंतिम में आपका ये टुंड्रा वाला देखिए ई टी है, टुंड्रा देखिए यहाँ पे टुंड्रा में ई टी है, और एक है ध्रुवीय जो सबसे पोलर में क्या है ई एफ है, और जो हाईलैंड वाला जहाँ पे शिप और शिप जो आपका हिम ही होता है, ग्लेशियर होता है, उसको उन्होंने क्या कहा है एच का। तो ये थोड़ा सा है वर्गीकरण, तो इसको आप मैंने बिहार से भी पूछता है तो आपको ज़्यादा यहाँ पे याद रखने की जरूरत नहीं। हाँ लेकिन अगर पूछेगा सिर्फ ए वाला समूह किससे, जहाँ पे तापमान देखिए इतना होता है, बी वाला में ये चीज़ है, तो ये ये NCERT क्लास एलेवेंथ का है, ठीक है। बाकी एक अलग वीडियो में हम त्रिवार्था का, कोपेन जी महोदय का, सबका जलवायु वर्गीकरण में एक अलग से मैप में बता दूंगा, ठीक ना। नेक्स्ट चलते हैं, हाँ ये Question पूछता है ग्रीन हाउस गैस कौन कौन सा है, ठीक ना। देखिए ग्रीन हाउस गैस में आपका carbon dioxide, chlorofluorocarbon, methanes, nitrous oxide, ozone है। कुछ अन्य गैस जो कि नाइट्रिक ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड आसानी से ग्रीन हाउस गैस से प्रतिक्रिया करती है, प्रतिक्रिया करती है लेकिन है नहीं, ध्यान रखिएगा, ठीक ना। तो बाकी जो है ना ये हो गया। नेक्स्ट जो है ना बाकी महासागरीय गर्त जो है ट्रेंच होता है, तो ये महासागर के सबसे गहरे भाग होते हैं। ये गर्त अपेक्षाकृत खड़े किनारे में संकीर्ण बेफिन होते हैं। ये तीन से पाँच किलोमीटर गहरे होते हैं, ठीक, बस इतना ध्यान रखिएगा। बाकी जो है ना सब अभी तक जो है ना संतावन ट्रेंच या गर्त खोजा गया गया है, जिसमें बत्तीस प्रशांत महासागर में, उन्नीस अटलांटिक और छः ही मात्र हिंद महासागर में, तो पूछा जा सकता है। बाकी जहाँ तक लवणता की बात है, मृत सागर में देखिए सबसे अधिक टर्की के वान झील में है, देन फिर आपका किसमें मृत सागर में है, देन आपका ग्रेट सॉल्ट लेक में। Question BPSC यहाँ से पूछ चुका है ट्वेल्थ इलेवंथ क्लास के NCERT में। कनाडा की फंडी खाड़ी जो है ज्वार भाटा, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा कनाडा के इसी में आता है, बस इतना ध्यान रखिएगा और इस फैक्ट जाने की जरूरत नहीं है। अब देखिए एक न इंटरनेशनल संस्था का नाम है आई यू सी एन, इनका नाम है international union for the conservation of natural resource. ये हर एक साल रेड डेटा लिस्ट जारी करती, जो भी पशु पक्षी जानवर है कौन खतरे में है, कौन खतरे से बाहर है, कौन है, उसके लिए रेड डेटा बुक जारी करता है आई यू सी एन, बस इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। यूपीएससी को फन यहाँ से एक बार पूछ चुका है। इंडिया में उन्नीस सौ उन्नीस सौ बहत्तर में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था, जिसके तहत नेशनल पार्क, सेंचुरी और बायो रिजर्व घोषित किए गए थे, बस इतना ध्यान रखिएगा, ठीक। आगे चलते हैं, हमारे देश में जो है ना, ये पूछा था बारह समुद्री मील लगभग इतना किलोमीटर है, मानक मील इतना, ये सब खाली फैक्ट है, एक बार देख लीजिएगा, ठीक ना। नेक्स्ट चलते हैं जो है ना, हाँ देखिए जब आप प्रायद्वीपीय पठार के बारे में पढ़ते हैं तो मेघालय में उत्तर पूर्व में करबी एलोंग और मेघालय का पठार और पश्चिम इसी का प्रायद्वीपीय पठार का ही भाग है ये करबी एलोंग और मेघालय का पठार। हाँ बीच में जो है ना यहाँ पे बांग्लादेश से थोड़ा सा एक गैप से अलग हुआ, लेकिन हाँ भाग उसी का है, ठीक। आगे इसमें हम लोग चलते हैं। हाँ प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय जो मुख्यतः आपका प्राचीन नीस और ग्रेनाइट का बना हुआ है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, स्टेट में बस पूछेगा। बाकी ये सब मैं आपको दिखा ही दिया था कैसे कैसे कौन कौन सा पहाड़ी कौन कौन सा इंडिया के बारे में, बाकी भाबर के बारे में बता ही दिया, तराई के बारे में बता ही दिया, ठीक। अगर स्टेटमेंट बेस पूछेगा तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट आपका इसमें जो है इम्पोर्टेंट रूप में, हाँ ये ध्यान रखिएगा, मालाबार के तट में एक विशेष प्रकार का कयाल है, बैक वाटर्स पाया जाता है, कयाल, ठीक है, जहाँ नौकायन किया जाता है। ये पूछा है एक बार इस बार शिक्षक भर्ती एग्जाम में। बाकी जो आपका कुछ कुछ चोटी जो हमारे अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, सेडल कहाँ पे है, नॉर्थ अंडमान में है। माउंट डियोवेली कहाँ है, मिडिल अंडमान में है। माउंट कोयोब कहाँ है, साउथ अंडमान में है। और माउंट थुइलर ग्रेट निकोबार में है। तो ये बस ध्यान रखें। बैरन आइलैंड एकमात्र आपका जो है ना जीवंत ज्वालामुखी है। ओके, अब यहाँ पे हमारे देश में नदियों का जो पैटर्न है, जो प्रतिरूप है, एक तो है जो अपवाह प्रतिरूप पेड़ के शाखाओं के अनुरूप उसको वृक्षाकार कहते हैं, जैसे मतलब ऐसे करके ये वृक्ष बन गया, जैसे गंगा नदी ऐसे करके मेनली है, ठीक ना। अगला है आपका जब नदियाँ किसी पर्वत से निकलकर सभी दिशाओं में, इसको बोलते हैं अरियल, जैसे कि ये यहाँ पे अमरकंटक है, इधर सोन, सॉरी इधर सोन जा रहा है, इधर आपका नर्मदा नदी जा रहा है, ठीक ना। अगला है अमरकंटक फिर वही, जब मुख्य नदियाँ एक दूसरे के पैरेलल बहती हो तथा सहायक नदियाँ उनको समकोण पर मिलती हो, इसको बोलते हैं जालीनुमा। ऐसे करके ऐसे जा रहा है, ऐसे जालीनुमा बन गया, ठीक ना, ऐसे ऐसे जाली बन रहा है, ठीक ना। नेक्स्ट चलते हैं, सभी दिशाएँ में नदियाँ आकर जब एक ही किसी गर्त में निकल जाए उसको क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय या सेंट्रीपिटल। Question पूछ सकता है, यूपीएससी यहाँ से Question एक बार उठाया है, ठीक। अब नेक्स्ट हमारे देश में जो नदियों का ये सब तो बता ही दिया। हाँ ध्यान रखिएगा, हमारे देश में जो कुल जो ड्रेनेज एरिया है अपवाह का लगभग 77% भाग गंगा, ब्रह्मपुत्रा इस सब नदियों में, बंगाल खाई में जाता है, और लगभग 23% इसी में है, सिंधु, नर्मदा, तापी, माही नदियाँ। ये कहाँ गिराती, अरब, मतलब सबसे अधिक नदियाँ पानी कहाँ जा रहा है आपका अरब बंगाल की खाड़ी में, और सबसे कम कहाँ है, मतलब तेईस परसेंट कहाँ अरब सागर में। बाकी हमारे देश में देखिए जो इसको ना अपवाह द्रोण को तीन भाग में बांटा गया है। सबसे बड़ा वाला दो बीस हज़ार वर्ग किलोमीटर अधिक है, इसमें चौदह नदी द्रोणी है, बड़ा बड़ा नदी वाला है, ठीक ना। मध्यम वाले में देखिए दो हज़ार से लेकर बीस हज़ार वर्ग किलोमीटर है, उसमें फोर्टी फोर नदी है। और तीसरे वाले में देखिए लगभग इसका दो हज़ार से कम का है, ठीक है। तो सबसे अधिक किसमें आपका इस वाले में है, मिडिल वाले में, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, आर्टिफिशियल तो मैं आपको बता ही दिया, ठीक ना, एक एक गर्त है। हाँ एल नीनो और जो है ना सिंपल ध्यान रखिएगा, एल नीनो जो है ना एक आपका गर्म जलधारा था, लालिना एक ठंडी जलधारा है। जब एल नीनो एक जटिल मौसम तंत्र है जो कि हर एक पाँच दस साल में प्रकट होता है। इसमें सिंपल ये है कि पेरू के तट पे जो है ना एक गर्म जलधारा इंडिया की जब इस इस एरिया में जब आ जाता है, देखिए जब मानसून हमारे देश में जून के महीने में जब आना शुरू होता है, इसी समय ये जलधारा यहाँ पहुँचती, चूँकि ये गर्म जलधारा है तो हवा का नियम है वो हमेशा हाई प्रेशर से कहाँ चलता है, लो प्रेशर चलता है। जब ये एल नीनो नहीं आया रहता है तो जून के महीने में सिंपल क्या होता है, इंडिया के इस इलाके में लो प्रेशर है और यहाँ कहीं ना कहीं हाई प्रेशर होता है, तो हवा हाई से लो जाता है। लेकिन जब इस इलाके में जब जून के महीने में ये जलधारा आ जाती है, इस हाई प्रेशर को भी लो कर देती है, यहाँ भी लो हो गया, यहाँ भी लो हो गया, हवा कहीं बह ही नहीं रहा है, इसलिए मानसून कम, मानसून की बारिश कम होती है जब एल नीनो आएगा। लानिना जस्ट इसका उल्टा है, वो ठंडी जलधारा है, जब वो आएगा तो यहाँ और हाई प्रेशर बन जाता है और जोरदार बारिश इंडिया में होती है। बस ये चीज़ें कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा, ठीक ना। नेक्स्ट जो है आपका, हाँ ये तो खैर कैसे कैसे दक्षिणी पश्चिमी मानसून के आगमन की ये समान तिथि है, देख रहे हैं आगमन का, ये तो मैं बता ही दिया आपको पहले ही। आपका यहाँ देखिए एक जून का डेट याद रखिएगा, जहाँ जहाँ शहर के नज़दीक वाला सिर्फ याद रख लीजिए, ठीक ना। पटना देखिए दस जून के आसपास है, बाकी तो हैदराबाद। अब बाकी ये Question पूछ चुका, आम्र वर्षा ये बता ही दिया आपका, ठीक ना। ये केरल तटीय कर्नाटक में आम बात है। फूलों वाली वर्षा केरल और निकटवर्ती कहवा उत्पादन के लिए ध्यान रखिएगा। काल बैसाखी असम और पश्चिम बंगाल में चलता है, ठीक ना।
आलू तो उत्तरी मैदान में चलता ही चलता है। बाकी ये सब जितना भी फॉरेस्ट था मैं आपको सब ये बता दिया हूँ, ठीक ना, पहले ही ये दोबारा हो गया। बाकी पनपाती बना दिया, बता दिया कितना कितना होता है। बाकी सा सागवान, साल, शीशम ये सब किस वन में पाया जाता है, ये सब पहले ही मैं डिस्कस कर दिया, ठीक। पर्वतीय वन भी हो गया। हाँ ये ध्यान रखिए, छूट गया था सोलह वन, ठीक ना। तो जो आपका आ, साउथ जो आ, इंडिया है वहाँ नीलगिरी, अल्लामनाई, मानली पहाड़ियों पर पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय वनों को सोलास वन कहा जाता है। इन वनों में मगनो मगनोलिया, लेरोल, फिनकोना, बैटल ये सब पाया जाता है। बस इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये Question एक बार BPSC पूछ चुका है, ठीक। अब हमारे देश में कुछ जो है ना जीव मंडल है, नीचे है, जो भी आपको बताया। इसमें देखिए सबसे पहली बात ये है कि जो है हमारे देश में 18 है सब मिला के। अब ये क्या है, यहाँ पे इसमें नेशनल पार्क भी हो सकता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी हो सकता है। तो देखिए सबसे पहला कौन है, नीलगिरी। ये कब बना था, 1986 में ही। तो नीलगिरी में देखिए कौन कौन सा एरिया है, वायनाड केरला का है, नाहरगोल, बांदीपुर, मदुमलाई, नीलुबरी, ये सब साइलेंट वैली, ये सब इसी में आता है। मतलब नीलगिरी चार राज्यों में फैला हुआ है ये जो जीव मंडल है, बायो बायोस्फीयर रिजर्व। ये कहाँ पे है, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटक में। नंदा देवी आपका ये कहाँ पे, मेनली उत्तराखंड में ही है। नोकरेक ये पूछा है, ये सिंपल असम में, गारो पहाड़ी का हिस्सा है। मानस आपका मेनली कहाँ, असम में ही। सुंदरबन आपका कहाँ से, पश्चिम बंगाल में। मन्नार की खाड़ी आपका कहाँ है, तमिलनाडु के उत्तरी भाग में, ध्यान रखिएगा। ग्रेट निकोबार कहाँ है आपका, अंडमान निकोबार द्वीप में। सिमलीपाल कहाँ है, उड़ीसा में ही, सिंपल है। डिब्रू साइखोवा ये आपका असम में है। दिहांग देवांग ये आपका कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश का भाग है। पंचमढ़ी आपका सिंपल मध्य प्रदेश में। कंचनजंगा आपका सिक्किम के भाग में। अगस्तमलाई ये आपका केरला में है। अचकनगमार अमरकंटक ये आपका कहाँ हो गया, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ हो गया। कच्छ कहाँ है आपका, गुजरात में ही होगा, सिंपल। ये ठंडा रेगिस्तान ये आपका कहाँ हो जाएगा आपका, इसमें देखिए कई है, मेनली हिमाचल प्रदेश है, ठीक ना। शेष अचलम ये आपका कहाँ पे है, मेनली आंध्र प्रदेश के इलाके में है। और पन्ना आपका मध्य प्रदेश में। तो अब इसमें जो है ध्यान रखिएगा, जो बोल्ड लेटर में लिखा हुआ है, एक तो आपका देखिए शायद आठ होगा मेरे ख्याल से, एक तो आपका नीलगिरी हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह नहीं फिर बारह, बारह जो आपका है ये यूनेस्को में वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल है। ध्यान अठारह में से बारह शामिल है। यहाँ से Question यूपीएससी का बहुत ही फेवरेट टॉपिक है, इस बार BPSC का भी बन सकता है। अब यहाँ देखिए मैप में मैं दिखा देता हूँ, यहाँ देखिए पूछेगा इसका क्रम फजाओ कैसे कहाँ पे है, ठीक ना। यहाँ देख लीजिए आप, यहाँ देखिए दिहांग देवांग दिख रहा है, फिर डिब्रू साइखोवा, फिर मानस नाकरेक, इधर छोटा सा ये क्रम सजा लीजिए, ठीक ना। फिर देखिए नंदा देवी, पंचमढ़ी, अचकनमार, अमरकंटक, यहाँ देखिए सिमलीपाल है, पंचमढ़ी ऊपर में, फिर ये है, फिर ये है, ठीक। और देखिए सबसे इधर कौन सा है, मन्नार की खाड़ी, यहाँ पे अगस्तामलाई और नीलगिरी है। तो ये थोड़ा सा मेरे ख्याल से उत्तर से दक्षिण ही देगा सजाने के लिए, अगर देगा तो, बाकी तो पूरब से पश्चिम भी दे सकता है। तो यहाँ देख लीजिए, पहले दिहांग देवांग है, फिर ये है, तो एक बार वीडियो पॉज करके देख लीजिए। बाकी जो है 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग हमारे देश में जो धार्मिक समुदाय है, हिंदू सबसे ज़्यादा है, फिर मुस्लिम, फिर ईसाई, प्रतिशत देख लीजिए, फिर सिख, फिर बौद्ध, फिर जैन, तो सबसे कम जैन है, देख रहे हैं, और सॉरी सबसे यहाँ कम हुई है, देखिए यहाँ पर आपका सबसे कम सॉरी जैन हो गया, ठीक ना, ये जीरो पॉइंट फोर, फिर बौद्ध धर्म है, फिर सिख धर्म है, ये क्रम एक बार पूछ चुका है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक। बाकी हमारे देश में जो ऋतु फसल जो सॉरी फसलें जो होती है खरीफ, जून से लेकर सितंबर तक में चावल, कपास, बाजरा, मक्का, ज्वार, अरहर, ठीक ना, ये राज का नाम रखिए। रबी अक्टूबर से मार्च में गेहूं, चना, तुरई, सरसों, जौ, ठीक ना। दक्षिण भारत में चावल, मक्का, रागी, मूंगफली लगाते हैं। जायद देखिए सब फसल है, तो ध्यान रखिएगा। तो जो उत्तरी और दक्षिण राज्य में खरीफ और रबी फसल में कौन कौन सा फसल लगता है। 68 में BPSC को फन ये पूछा था, सेम टू सेम यही लाइन दे दिया था एकदम अच्छे से। ये कौन सा आपका जीव मंडल नीचे है, मन्नार की खाड़ी वाला है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये भी यूनेस्को में शामिल है। वही ये पूरा वही लाइन दिया था कि ऐसा कौन जिसमें कि इक्कीस द्वीप है, वहाँ ज्वार नदमुख है, पुलिन है, पर्यावरण वाला क्षेत्र है, तो आपका आंसर क्या होगा, मन्नार की खाड़ी। एक NCERT क्लास इलेवेंथ में और है, दो, दो और दिया है, एक है सुंदरबन वाला। इस बार तो आपका मन्नार की खाड़ी वाला पूछ लिया, अब तो इस बार नहीं पूछेगा मेरे ख्याल से। अब ये सुंदरबन देखिए क्या लगा, यह पश्चिम बंगाल में गंगा नदी के दलदली डेल्टा पर स्थित है, विशाल क्षेत्र है, यहाँ मैनग्रोव वन अनूप ये सब पाया जाता है। रॉयल बंगाल टाइगर का आवासीय क्षेत्र, यही Question इस बार कहाँ पूछा है, शिक्षक भर्ती में पूछा है, कहाँ आवासीय क्षेत्र, सुंदरबन ऑप्शन था उसमें, ठीक ना। फिर यहाँ मैंग्रोव वृक्ष यहाँ पाया जाता है, तो ये यहाँ बाघ पानी में तैरते हैं, चीतल भौंकने वाले पाए जाते हैं। ये बस इसमें अगर एक तो भी पकड़ में आ जाएगा ना, आप वहाँ पे आराम से सुंदरबन डेल्टा टिक कर दीजिएगा। नंदा देवी देखिए इसमें क्या है कॉन्सेप्ट, उत्तराखंड में है, इसमें सब जिले का जिक्र है। शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाया, क्योंकि पर्वतीय इलाका है। यहाँ पाई जाने वाली प्रजाति में सिल्वर वुड, लेटीफोली, ऑर्चिड, ये सब रेडोडेंड्रॉन है। बस यहाँ हिम तेंदुआ सब है। तो ये कहाँ है, नंदा देवी का जगह है। मक्का के बारे में एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मक्का जो बिहार में अब अगर आप मधेपुरा, खगड़िया, सहरसा, भागलपुर इलाके के होंगे तो मक्के की खेती जो रबी के सीजन में अक्टूबर में लगता है, मक्के की खेती बिहार में, ठीक ना। बाकी तो यहाँ देखिए लिखा ही है कि जो खरीफ में भी मक्का उत्तर भारत में है और यहाँ पे दक्षिण भारत में रबी में उग रहा है। तो बाकी खाली इसमें उत्तर भारत मत, मत पढ़िए, सिंपल की रबी फसल जो है ना, गेहूं, चना, तुरई, सरसों, जौ, ये सब पूछ देता है। इस, इसी में ऑप्शन रहेगा चार में से कोई एक, तो इसको याद कर लीजिए, ठीक। तो इस तरह से आ, क्लास सॉरी नाइन टू ट्वेल्व जो भी इम्पोर्टेंट लगा हमको इसमें मैं आपको आ, बताने का कोशिश किया। अगर और भी अगर कुछ हमको लगेगा अगर क्लास किसी और में तो उसको भी मैं आने वाले वीडियो में शामिल कर लूँगा। लेकिन मेरे ख्याल से इस डेढ़ घंटे के वीडियो में इतना तो चीज़ें हो गया। अगर दस Question पर पूछेगा BPSC अगर ज्योग्राफी में तो सात आठ Question आपका यहाँ से बन जाएगा। अगर आप NCERT पहले इसका अगर पढ़े होंगे तो ये वीडियो आपको और हेल्प करेगा। लेकिन अगर नहीं भी पढ़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका नोट्स नहीं बनाना है। सिंपल क्या करना है आपको, इसको वीडियो को एक दो बार ऐसे ही कभी भी खाली टाइम में देख लीजिए स्पीड बढ़ा के, ठीक ना। डेढ़ घंटा टाइम तो निकाल ही सकते हैं किसी भी टाइम। आप बाकी इसका पीडीएफ डाउनलोड करके टेलीग्राम से पढ़ लीजिएगा। आने वाले समय में एक दो दिन में जो है ना ऐसे ही करके हिस्ट्री का कुछ चीज़ें और, हालांकि हिस्ट्री का मैं एक वीडियो बनाया हूँ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप जरूर देखिएगा। उसमें एक, एक वीडियो और बनाऊंगा, मतलब क्लास सिक्स टू लेकर ट्वेल्थ तक के और कुछ हमको उसमें फैक्ट या जो है ना चीज़ें मिला जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर साइंस बचेगा, साइंस में जो है ना एक बार केमिस्ट्री करूँगा, फिर एक बार फिजिक्स और एक बार आपका बायोलॉजी कर दूंगा, तीन वीडियो आएगा। फिर बिहार करंट का भी लगभग तीन चार कर दूंगा। तो ऐसे करके मैं बोला हूँ पंद्रह पंद्रह से लेकर अठारह सितंबर के बीच में ना सारा आपका मैं एक बार कर दूंगा। और उम्मीद रखिए, विश्वास भी रखिए कि लगभग 150 में से साठ सत्तर चीज़ें Question यहीं फिर डायरेक्टली हो या इन, देखिए कोई दावा तो नहीं कर सकता, लेकिन हाँ जिस तरह की चीज़ें मैं बता रहा हूँ और मैं आपको प्रूफ के साथ किया, देखिए ये Question BPSC पूछ रहा है और यहाँ सोर्स वही उसी सोर्स का मैं यूज़ कर रहा हूँ। मैं किसी एक केबीसी नैनो या जो क्राउन पब्लिकेशन है, जो मार्केट जितनी भी मैगजीन है, ये सब मैं किसी सोर्स को नहीं फॉलो करता हूँ। जो आप लोग को यहाँ जो वीडियो लाता हूँ वो सारा ऑथेंटिक सोर्स होता है, ठीक ना, जहाँ से Question क्या कहते हैं पूछता है। ये थोड़ा सा मेरा एक्सपीरियंस कहता है, ठीक ना, इसलिए आप इसको देखें। आ, आगे आने वीडियो में जितना होगा हम करेंगे। बाकी अगर और भी अगर आप लोग को कुछ एक्स्ट्रा चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कीजिएगा, तो मैं कोशिश करूंगा वो चीज़ें आपसे हो जाए। हाँ, ज्योग्राफी में एक जितना भी नदियां हैं, ठीक ना, वो मैं एक बार करूंगा। कोपेन का जलवायु उसमें एक अलग वीडियो में कर दूंगा, लगभग पंद्रह बीस मिनट के वीडियो में, ठीक ना, तो उसका वेट कीजिएगा। बाकी पढ़ते रहिए। बस मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, आज आपका लगभग तेरह तारीख हो ही गया, तेरह चौदह सितंबर। अब आपके पास पंद्रह दिन का टाइम है। एडमिट कार्ड का भी आ गया कि पंद्रह से डाउनलोड हो जाएगा। एडमिट कार्ड अच्छे से देख लीजिएगा कहाँ सेंटर पड़ा है। जिनका दूर का किसी शहर में रहते हो तो आप क्या करेंगे, अपना टिकट का पहले ही बुकिंग कर लीजिएगा, सत्ताईस तारीख अट्ठाईस जो भी आपको अच्छा लगे। अब इस बचे हुए दिनों में काफ़ी अच्छे से पढ़िए, जो आपने सोर्स यूज किया है उसी को मल्टीपल टाइम रिवाइज कीजिए, गलत नहीं हो, क्योंकि वन बाय थर्ड इस बार है, ठीक ना, और फिफ्टीन डेज सफिशियंट है, आप सारे कुछ को रिवाइज कर सकते हैं। और मैं बार बोलता हूँ, खुद पर विश्वास रखिए, चीज़ें आपके लिए क्या होगा, बेहतर होगा। मतलब आप सिंपल ये सोचिए कि BPSC जो है नौ दिसंबर को जो मेंस होगा आपको वो लिखना है, मन में अभी से ठानिए, चीज़ें बेहतर हो जाएगा। बाकी आप लोग तो बहुत सारा मोटिवेशनल वीडियो देखते होंगे, हमको अधिक देने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.